हाँ जी, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल सभी के, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल, कैसे हो सभी लोग, कैसे हो, कैसे हो, कैसे हो, कैसे हो? Hi hi Mani, hi Krishna, hi Pavitra, hi Pranav, hi Manoj, hi Twinkle, hi Anshika, hi Renu, क्या हाल चाल है, क्या हाल चाल है? अरे भाई तुमने तो, तुम तो आज सब पूरे सेलिब्रेशन में लगे हुए हो हैं, बाहर पटाखे पटाखे फूट रहे, पटाखे पटाखे फूट रहे। मेरे को तो मतलब ऐसे देख के ये क्या दिवाली वाला माहौल बन रहा है आज, तो मतलब सही में यार सेलिब्रेशन वाला माहौल है। हेलो जी, कैसे हो, कैसे हो, कैसे हो, कैसे हो, कैसे हो? Hi hi Harshit, hi Ragini, hi Sahil, hi Javed, hi Ritu. मैंने टेलीग्राम पे पूछा कि भाई क्या करना है, क्या मन है क्लास का नहीं है, तो आप में से कुछ जो आपके मित्रगण थे जिन्होंने कहा कि नहीं क्लास लेनी है, मतलब मेरा भी मूड था यार ठीक है कोई बात नहीं ले लो छुट्टी, बाद में एक दिन में दो क्लास लगा के हम कर लेंगे, बट, uh, कुछ बच्चों के दिमाग में था नहीं भैया नहीं प्लीज अभी टाइम कम है, अभी हम इस चीज पे नहीं जाएंगे, अभी हम मतलब सेलिब्रेट बाद में कर लेंगे कोई बात नहीं, पर पढ़ाई भी एक डेढ़ घंटे कर लेंगे। तो बहुत ही बढ़िया, अपने दोस्तों को बोल दो कि जल्दी से आ जाएं और, uh, जो भी उन्हें करना है लाइक शेयर सब्सक्राइब वो सारा कर दे। और हम अपनी इस कक्षा की शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर से। आज हम बहुत ही एक बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही छोटा सा एक लेक्चर शुरू करने वाले हैं, बहुत ही प्यारा सा chapter शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है Heights and Distances. ये आपके TRIGONOMETRY का एक तरह से मान लो भाग है, उसका एप्लीकेशन है। कुछ बच्चे पूछते हैं भैया TRIGONOMETRY हम पढ़ तो रहे हैं बट इसका यूज कहां पे है, इसको हम कहां पे अप्लाई करेंगे ये बता दो। तो वो कहां पे बतेगा, वो हमें बताएंगे Heights and Distances में। Heights and Distances का एक और नाम जो है दुनिया वाले जो इसे बोलते हैं वो है some applications of TRIGONOMETRY. Some, भाई आपको आ रही होगी बैकग्राउंड में आवाज, फुल पटाखे वटाखे बज रहे हैं, मतलब मैं तो ऐसे चिल्स आ रहे हैं भाई। सम applications of TRIGONOMETRY, ये भी एक और नाम है इसका जो दुनिया वाले बोलते हैं, इसके नाम से भी हम इसको जानते हैं। मेन जो नाम है शायद आपके एनसीईआरटी में दोनों में से एक लिख रखा है, मैंने यार देखा नहीं। मेरा मेन फोकस होता है आपको कॉन्सेप्ट समझाना है, आपको वो सारी चीजें बतानी है जो कि आपके एग्जाम में आ रही हैं। कल की हमारी क्लास हुई, कल हमने TRIGONOMETRY खत्म करी, काफी बच्चों को बहुत प्यारी क्लास लगी, बच्चों का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स था। बच्चों ने कहा भैया पूरा रिवीजन हो गया, जितना भी कॉन्सेप्ट है सारे एकदम दिमाग में क्लियर हो गए। कुछ बच्चों ने बोला कि हाँ भैया क्वेश्चन थोड़े से कम थे, क्वेश्चंस आप ज्यादा करवाओ, थ्योरी में थोड़ा कम टाइम दो, क्वेश्चंस पे ज्यादा प्रैक्टिस करवाओ। तो आज मैंने यही सोच के इस वाले लेक्चर को पूरा रखा है, डिजाइन रखा है। देखो यार मैं अपनी तरफ से कितना ही बेस्ट बना लूं चीज को, बट आपके सजेशन से वो एकदम हीरा बन के निकलेगी। मेरा यही फोकस होता है। मैं मानता हूं हाँ मेरे से गलतियां होती हैं, मैं मानता हूं हाँ यार मेरे में भी कमियां हैं, मैं कोई परफेक्ट टीचर नहीं हूं, बट आप सभी से सीख के, आप सभी के सजेशंस लेके जो भी चीज निकल के आएगी, जो भी आउटपुट निकल के आएगा वो बेस्ट आना चाहिए। तो आप सभी ने सजेशन करा कि भैया थोड़े से क्वेश्चंस कम थे, क्वेश्चन ज्यादा करवा दो। ठीक है जी, आज क्वेश्चन ज्यादा करेंगे। भाई कुछ बच्चों ने बोला भैया टाइम का मत सोचो, पढ़ाते रहो आप तो, बस मजा आना चाहिए पढ़ाने में। मैंने कहा बिल्कुल जी, पढ़ाते रहेंगे। आज की क्लास की कोई टाइम लिमिट नहीं है, आज जब तक प्रभु चाहेंगे, जब तक हम पढ़ते रहेंगे। आपको लगेगा क्वेश्चंस कम है, हम क्वेश्चंस और भरेंगे, बट इस chapter को अच्छे से निपटाएंगे। मैं ये बोल रहा हूं ना आपके साथ कि चौदह दिन अगर आप मेरे साथ लगे हुए हो तो कोशिश करो पहले दिन में TRIGONOMETRY निपटा दी, दूसरे दिन में Heights एंड डिस्टेंस निपटा दिया, तीसरे दिन में TRIANGLES निपटा देंगे। इस तरह से आपको भी चौदह दिन मेरे साथ रहना है। अगर आप चौदह दिन के बाद इस पूरी सीरीज के साथ रहोगे तो अपने आप को इस पोजीशन पे पाओगे कि यार मैथ्स का एग्जाम तो भैया सौ बटा सौ लेके आऊंगा, मैथ्स के एग्जाम में तो भैया सौ बटा सौ लेके आऊंगी। अरे मेरी बात समझ में आ रही है? आसान है, आ सकते हैं, बस कंसिस्टेंसी की जरूरत है। रोज की क्लास में आना। मेरे को पता है पिछली क्लास में अगर सोलह हजार बच्चे थे तो आज वो आठ हजार पे आ गए हैं। अगली क्लास में वही आठ हजार बच्चे छटके चार हजार पे आ जाएंगे, वही चार हजार अगली क्लास में छटके दो हजार पे आ जाएंगे। लास्ट में जो बच्चे बैठेंगे ना, वो जो सौ पांच सौ बच्चे होंगे, वो बच्चे होंगे जो बच्चे रिजल्ट लेके आएंगे। तो आपको देखना है आप कौन सी कैटेगरी में आते हो। क्या आप उसमें आते हो जो भीड़ में लगे पड़े हैं, या आप उसमें आते हो जो वो सौ पांच सौ बच्चे जो आखिरी तक लगेंगे और एग्जाम में फोड़ के आएंगे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो आपको अपनी कैटेगरी खुद डिसाइड करनी है, आप कौन सी कैटेगरी में आते हो। भीड़ में नहीं रहना, भीड़ में सारे बच्चे बैठ रहे हैं। आपको किसमें आना है? आपको उन टॉप एक परसेंट बच्चों में आना है जो बच्चे रैंक लेके आते हैं। लास्ट ईयर रैंक आई थी हमारे चैनल से रैंक टू, इस साल मेरा फोकस है रैंक लानी है वन। आप भी हो सकते हो, आपके घर पे मैं आऊंगा, आपसे मिलने आऊंगा, आपको एक बहुत प्यारा गिफ्ट दूंगा। तो इसलिए उस लेवल की मेहनत करनी है। अरे क्या मेरी बात समझ में आ रही है? करते श्री गणेश आज इस chapter का। मैं बिल्कुल जोश में हूं, आप भी अगर जोश में हो तो अपनी तो अपनी अपनी कॉपियों में और चैट में लिख दो, अपनी कॉपियों में और चैट में लिख दो कि भैया इस साल जो मेरा एम है वो है सौ बटा सौ लेके आना इन मैथ्स। इस साल जो मेरा एम है वो है सौ बटा सौ लेके आना इन मैथ्स। और शोभित भैया अगर आपको मैथ्स पढ़ा रहे हैं तो आपके सौ बटा सौ नंबर कहीं नहीं गए। अरे क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ठीक है जी, ठीक है जी, एम सौ बटा सौ, एम सौ बटा सौ, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। जय श्री राम जी, क्या हाल चाल है आप सभी के? समझ गए, समझ गए, समझ गए? यार मेरी तरफ से तो वॉइस बिल्कुल तेज कर रखी है मैंने, मेरी तरफ से तो वॉइस बिल्कुल मैंने तेज कर रखी है। हाँ, एक सेकेंड, एक सेकेंड का वेट करना भाई, भाइयों बहनों, एक सेकेंड का वेट करना बस। मैं कोशिश कर रहा हूं कि आवाज थोड़ी सी बढ़ा दूं।
हेलो हेलो हेलो, अब सही है, अब सही है, अब सही है। हेलो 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 हेलो, अब सही है, अब सही है ना, अब सही है, अब सही है। निमित अगर लाइव को देख रहा है भाई आजा एक बार ठीक कर दे, अगर अभी सही है तो वो निमित ये सारी चीज अरेंज करता है तो आगे एक बार बता देगा। ओके है, ओके है जी, ओके है जी। आप एक बार, मैं एक चीज और भूल गया हूं, मैं एक बार टेलीग्राम पे डाल दूं बस इसको, जिससे कि जिन बच्चों तक नोटिफिकेशन नहीं पहुंची है वो एक बार आ जाएं और अटेंड कर लें। अगर वॉइस अब सही है, मेरा मुखड़ा बहुत सुंदर दिख रहा है तो एक बार थम्स अप कर देना यार। वॉइस एकदम सही है और मेरा मुखड़ा प्यारा दिख रहा है तो आज एक बार, एक बार थम्स अप कर देना। ये देखो टेलीग्राम पे पोल करा, 57% बच्चों ने बोला नहीं भैया क्लास लेनी है, तो मैंने कहा ठीक है जी ले लेते हैं। अब क्लियर है, अब क्लियर है, ओके है, ओके है, ओके है, ओके है, ओके है जी, करते हैं। चलो जी श्री गणेश करते हैं chapter का। एम है हमारा सौ बटा सौ मैथ्स, चैट में भर जाना चाहिए, सौ बटा सौ लेके आएंगे भैया मैथ्स में, ठीक है। देखो देखो देखो, अब यहां सुनो, अब यहां सुनो जो मैं आपको बता रहा हूं। मैं आपको ना अपने बड़े, आप ये मान लो, आप मेरे, मैं आपका बड़ा भाई हूं, ठीक है। तो बड़ा भाई कैसे बताता है, देख देख ये कर लियो, ये कर लियो, ये कर लियो, इस तरह से कर लियो और आंसर आ जाएगा। उसी तरह से आज मैं पढ़ाने वाला हूं। मैं आपको डीप में नहीं जाऊंगा, डीप में करने के लिए आप पूरा लेक्चर देख सकते हो जो हम बड़े-बड़े लेक्चर्स बनाते हैं। अभी आपको वो चीज पढ़नी है जो आपके एग्जाम में जरूरी है, अभी आपको वो चीज पढ़नी है जो आपके एग्जाम में आने वाली है, तो मैं डायरेक्ट उसी पे कूदूंगा। मैं अभी इतना ज्यादा थ्योरी पढ़ाने वाले मूड में नहीं हूं, क्योंकि हमें लाने हैं बोर्ड में सौ बटे सौ, तो उसके लिए क्या जरूरी है, उसके लिए क्या कॉन्सेप्ट जरूरी है, उस पर हम जाएंगे, ज्यादा डीप हम नहीं जाएंगे, ठीक है जी। तो मान लो एक सवाल देता हूं, अपने आप सॉल्व करना, एक सवाल देता हूं, अपने आप सॉल्व करना। मान लो, मान लो, मान लो ये एक ट्रायंगल है, मान लो ये एक ट्रायंगल है, मैंने बोल दिया ये ट्रायंगल है ए बी सी, ठीक है, ये ट्रायंगल है ए बी सी। ये जो एंगल सी है ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ये एंगल जो सी है ये 30 डिग्री है जी, ये एंगल सी 30 डिग्री है जी। और ये जो है, ये जो आपको हाइपोटेन्यूज है ये आपको दे रखा है मान लो 15 सेंटीमीटर। आपसे पूछा ये ए बी बताओ क्या होगा, आपसे पूछा है ये ए बी बताओ क्या होगा, तो क्या आप निकाल सकते हो, क्या आप निकाल सकते हो, क्या आप निकाल सकते हो, जल्दी बताओ ए बी क्या होगा, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी। इस एक सवाल से आपका Heights एंड डिस्टेंस पूरा कंप्लीट है, इस एक सवाल से आपका Heights एंड डिस्टेंस पूरा कंप्लीट है, अगर आप ये सवाल का आंसर दे पाओगे तो। हो गया, हो गया, हो गया। 7.5, 30, 30 या 7.5, 30 या 7.5, 30 या 7.5, बताओ। 7.5, 7.5, 7.5, कुछ बच्चों का थर्टी आ रहा है, कुछ बच्चों का सेवन पॉइंट फाइव आ रहा है। कैसे निकालना है देखना, पूरा फोकस अब इस बोर्ड पे, पूरा फोकस इस बोर्ड पे, कैसे कर रहा हूं ये देखना। एंगल सी के लिए, इस एंगल सी के लिए, इस एंगल सी के लिए ये है परपेंडिकुलर, ये है हाइपोटेन्यूज और ये है बेस। इस एंगल सी के लिए ये है परपेंडिकुलर, ये हाइपो बेस और ये हाइपोटेन्यूज। क्लियर है? यहां तक क्लियर है? अगर मैं आपसे बोलूं, अगर मैं आपसे पूछूं आपको क्या पता है? हाइपोटेन्यूज पता है। आपको क्या ढूंढना है? परपेंडिकुलर आपको ढूंढना है। तो मेरे को हाइपोटेन्यूज पता है, परपेंडिकुलर ढूंढना है। तीन चीजें होती हैं, तीन चीजें होती हैं, हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर और बेस। हमें इन दोनों का काम है सिर्फ। किन दोनों का काम है? हाइपोटेन्यूज और परपेंडिकुलर का। हाइपोटेन्यूज और परपेंडिकुलर का। कौन सी ऐसी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है जिसमें परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज आता है? कौन सी ऐसी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है जो कि परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज कंटेन करती है? बोला था मैंने पापा बीड़ी पियोगे, हाँ हाँ बेटा, याद है पिछली क्लास का? तो ये होता है साइन, ये होता है कॉस, ये होता है टेन, ये होता है कोसेक, ये होता है सेक, ये होता है कॉट। परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज किसमें आ रहे हैं? साइन में आ रहे हैं, आ रहे हैं। साइन थीटा जो होता है वो होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है। तो यहां पे हम साइन यूज करेंगे, ठीक है। तो जो आपको निकालना है और जो दे रखा है वो देखो किस ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में आ रहा है। ध्यान से सुनना, जो आपको निकाल रखा, निकालना है और जो आपको दे रखा है, दिमाग लगाओ कौन सी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में आपको वो मिल सकता है। तो मैंने कहा साइन में मिल सकता है, बहुत बढ़िया। एंगल सी किसके बराबर है? थर्टी डिग्री के बराबर। अरे दे रखा है एंगल सी बराबर thirty. Take sine both sides, take sine both sides. भैया आपको कैसे पता चला साइन लेना है? मैंने कहा अभी तो बताया। अरे हाइपोटेन्यूज और परपेंडिकुलर किसमें आते हैं, कौन सी रेशियो में आते हैं? साइन में आते हैं। तो हमें सी थर्टी दे रखा था, दोनों तरफ मेरे को कुछ लेना था, क्या लेना था, कैसे दिमाग में आया? साइन लेना था कि भाई परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज साइन में आते हैं। तो जैसे ही मैं दोनों तरफ साइन ले लूंगा तो ये बन जाएगा साइन ऑफ एंगल सी बराबर साइन थर्टी बन जाएगा। बहुत प्यार से समझा रहा हूं, ध्यान से सुनना। सी बराबर थर्टी दिया था, दोनों तरफ साइन ले लिया। क्यों साइन ले लिया? क्योंकि परपेंडिकुलर हाइपोटेन्यूज साइन में आता है, इसी के बीच का हमें रिलेशन चाहिए था, वो साइन में आता है, दोनों तरफ साइन ले लिया। साइन थीटा किसके बराबर होता है? परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज के। Sine thirty zero one by two, one by two. Perpendicular क्या दे रखा है वही हमें निकालना है, परपेंडिकुलर ही निकालना है। हाइपोटेन्यूज क्या दे रखा है? पंद्रह दे रखा है, बराबर वन बाय टू। तो यहां से हम कहेंगे परपेंडिकुलर आ गया पंद्रह बटे दो, तो यहां से आ गया ये सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर।
तो यहां से परपेंडिकुलर अपना जो आ गया वो आ गया 7.5 सेंटीमीटर। अरे क्लियर है, अरे क्लियर है, अरे क्लियर है, ओपी ओपी क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, समझ गए, समझ गए, सौ बटा सौ, सौ बटा सौ। ऐसा ही है पूरा का पूरा Heights एंड डिस्टेंस, ऐसा ही है पूरा का पूरा Heights एंड डिस्टेंस। क्या करना है आपको? आपको ये करना है कि जो आपको निकालना है और जो दे रखा है, दिमाग लगाओ कौन से रेशो में आता है, बस वही दोनों तरफ ले लो। भाई एंगल सी मेरे को थर्टी दे रखा था, मैंने दोनों तरफ साइन ले लिया तो साइन सी बराबर साइन थर्टी बन गया। साइन थर्टी की वैल्यू पता है, परपेंडिकुलर हाइपोटेनस हाइपोटेनस पता है, सिर्फ एक चीज थी जो निकालनी थी वो निकल गई। अरे क्या मेरी बात क्लियर है, अरे क्या मेरी बात क्लियर है, अरे क्या मेरी बात क्लियर है, thumbs up, thumbs up, thumbs up, क्या मेरी बात क्लियर है, thumbs up, thumbs up, thumbs up. Chapter खत्म, बस यही है पूरे chapter में। जाओ ऐश करो, मजे करो, मजाक कर रहा हूं, क्वेश्चंस भी करेंगे, पर chapter का सार यही है। अरे समझ गए, अरे समझ गए। मैं आपसे बोलूं, अब मैं आपसे बोलूं, एक मिनट में आंसर देना है। अब मैं आपसे बोलूं, ये आपका एक ट्रायंगल है, ये आपका एक ट्रायंगल है, ये आपका ए है, ये आपका बी है और ये आपका सी है। आपको ये एंगल जो है, ये एंगल आपको दे रखा है साठ डिग्री, ये एंगल आपको दे रखा है साठ डिग्री, ठीक है। ये आपको दे रखा है सेवन पॉइंट फाइव या सेवन पॉइंट फाइव छोड़ो, ये आपको दे रखा है थर्टी सेंटीमीटर, और आपसे पूछ लिया, आपसे पूछ लिया कि ये क्या है। जल्दी से बिना सोचे समझे आंसर देना है, बिना ज्यादा दिमाग लगाए आंसर देना है। ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ये भी आपको बोल दिया। जल्दी से, मेरे को, मेरे को टाइम नहीं, टाइम नहीं होता हमारे पास, टाइम नहीं होता हमारे पास, जल्दी से आंसर देना होता है, जल्दी से आंसर देना होता है। क्या आ रहा है, क्या आ रहा है, क्या आ रहा है, क्या आ रहा है, बताओ बताओ बताओ, क्या आ रहा है, जल्दी बताओ, जल्दी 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 जल्दी। मैं सोचूं क्या आ रहा है, मैं आंसर निकालता हूं, मेरे को याद कोई है। आ, ये हो जाएगा इतना, one by two equal to, equal to equal to B upon thirty, fifteen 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 आ गया, आ गया, आ गया, अरे आ गया, बस हो गया सवाल, हो गया, यही करना है। देखो देखो क्या करा हमने, क्या करा हमने। सबसे पहले सोचेंगे कौन कौन से हमें दे रखे हैं। हाइपोटेन्यूज तो हमेशा ये फिक्स होता है, परपेंडिकुलर के सामने वाला हाइपोटेन्यूज हमेशा फिक्स होता है, ये हमें याद करा था, परपेंडिकुलर के सामने वाला हमेशा हाइपोटेन्यूज फिक्स होगा। बेस और परपेंडिकुलर कैसे पता करेंगे, जिस एंगल से देखना है उससे पता करेंगे, ये मैंने आपको बताया था TRIGONOMETRY में। हाइपोटेन्यूज तो हमेशा परपेंडिकुलर के सामने वाला होगा, ठीक है, हाइपोटेन्यूज तो हमेशा परपेंडिकुलर के सामने वाला होगा। परपेंडिकुलर कौन सा होगा, परपेंडिकुलर वो होगा जो इस एंगल के सामने है, वो परपेंडिकुलर और बचा हुआ बेस। तो अब इस केस में, इस केस में आपके पास हाइपोटेन्यूज तो है, आपको बेस फाइंड करना है। कौन सा ऐसा रेशो है, कौन सा ऐसा रेशो है, कौन सा ऐसा रेशो है जिसमें एच और बी आता है, कॉस में आता है, कॉस में आता है।
तो हमने क्या करा, हमने क्या करा, हमें एंगल ए बराबर दे रखा था 60 डिग्री, एंगल ए बराबर दे रखा 60 डिग्री। दोनों तरफ क्या ले लेंगे अब, कॉस ले लेंगे, टेकिंग कॉस बोथ साइड्स। तो हमने दोनों तरफ क्या ले लिया, कॉस ले लिया। तो यहां से बन गया कॉस ऑफ एंगल ए बराबर कॉस ऑफ 60 डिग्री, कॉस ए बराबर बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, कॉस 60 बराबर वन बाय टू। अरे याद कर ली तेरा टेबल भाई, ऐसे उठा के ऐसे तो कर देते हैं साइन को, सिंपल। तो बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, बेस क्या है वही तो हमें फाइंड करना है भाई साहब, हाइपोटेन्यूज क्या है ये तो अपना 30 है भाई साहब, इक्वल टू वन बाय टू। तो यहां से बेस बराबर आ गया थर्टी बटे दो, तो यहां से आ गया 15 सेंटीमीटर। तो बेस बराबर आ गया 15 सेंटीमीटर। अरे समझ गए क्या, समझ गए क्या, समझ गए क्या, समझ गए क्या, समझ गए ना, समझ गए ना, समझ गए ना। 15 आ गया आंसर सबका, 15 आ गया आंसर सबका। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक और सवाल करना देखना, एक और सवाल करना, थोड़ा दिमाग लगा के, थोड़ा सा दिमाग लगा के, थोड़ा सा दिमाग लगा के, ध्यान से सुनना सवाल को। ये आपकी रोड है, ये आपकी नेक्स्ट टॉपर्स की बिल्डिंग है, नेक्स्ट टॉपर्स की बिल्डिंग है। ये मैंने अभय बैच में बच्चों का सवाल दिया था, उन बच्चों में से मैक्सिमम बच्चों का गलत हुआ था, आप बताना सही है या नहीं। तो ये अभय बैच की बिल्डिंग है, ये नेक्स्ट टॉपर्स की बिल्डिंग है। नेक्स्ट टॉपर्स की बिल्डिंग में यहां पे खड़े हैं आपके शोभित भैया, यहां पे खड़े हैं आपके शोभित भैया, ठीक है। ये फिजिक्स वाला की बिल्डिंग है, पीडब्ल्यू की बिल्डिंग है। पीडब्ल्यू की बिल्डिंग के टॉप पे खड़े हैं हमारे अलग सर, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। ये दोनों आपस में फोन पे बतिया रहे हैं भाई, शोभित भैया आपके और अलग सर आपस में फोन में बतिया रहे हैं। अलग सर ने बोला ऊपर देख, मैं वहीं हूं। तो मैंने ऊपर देखा, जब मैंने ऊपर देखा तो मेरे को, तो मेरे को अलग सर दिखे 30 डिग्री पे, तो मेरे को अलग सर दिखे 30 डिग्री पे, ठीक है। तो मैं जब मैंने ऊपर देखा तो मेरे को अलग सर दिखे 30 डिग्री पे। ये जो डिस्टेंस है ये है 2 मीटर, ठीक है, और ये जो डिस्टेंस है ये है eight plus two root three metre, ये है eight plus two root three metre. जो पीडब्ल्यू बिल्डिंग है वो eight plus two root three की है, और जो हमारी नेक्स्ट टॉपर्स की बिल्डिंग है वो 2 मीटर की है। तो दोनों फोन पे बात कर रहे थे। जब दोनों ने फोन पे बात करी तो अलग सर ने कहा यार क्या दूर दूर बात कर रहे हो, आ जाओ कॉफी पीने चलते हैं। तो उन्होंने कहा आप ऐसा करो, आप यहाँ आ जाओ, पीडब्ल्यू की बिल्डिंग के नीचे आ जाओ, गाड़ी में चलेंगे। तो शोभित भैया को यहाँ पीडब्ल्यू की बिल्डिंग के नीचे आना है। बताओ कितने टाइम में शोभित भैया यहाँ आएंगे, बताओ at what time, at what time Shobhit will reach PW building. कितनी देर में, कितनी देर में पीडब्ल्यू के ऑफिस में, बिल्डिंग नहीं बोलेंगे इसको, ऑफिस बोलेंगे, ठीक है, कितनी देर में शोभित पीडब्ल्यू की बिल्डिंग पे आएगा? If if speed of Shobhit is, हमें स्पीड दे रखी है शोभित की, कितनी? दो मीटर पर सेकंड, दो मीटर पर सेकंड शोभित की स्पीड हमें दे रखी है। हमें बताना है कितनी देर में शोभित यहां पे आ जाएगा नीचे। निग्लेक्ट लिफ्ट टाइम, कि भाई ऊपर से नीचे आने में कितना टाइम लिख रहा है उसको निग्लेक्ट कर दो। निग्लेक्ट लिफ्ट टाइम, लिफ्ट के टाइम को निग्लेक्ट कर दो। तो जल्दी से बताओ कितनी देर में, कितनी देर में, कितनी देर में शोभित नीचे आ जाएगा? अरे तुमने तो निकाल भी दिया, अरे तुमने तो निकाल भी दिया यार, शाबाश है, तुमने निकाल भी दिया। मैं सवाल तो करने देते, अबे सवाल तो लिखने देते, तुम तो पहले ही निकाल रहे हो जल्दी। और आप सभी के पास है तेईस हो रहे हैं, चौबीस तक का टाइम है, चौबीस तक का टाइम है, मात्र एक मिनट है आपके पास, मात्र एक मिनट है आपके पास। जल्दी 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 जल्दी। अरे यार तुम तो बहुत बहुत ही फास्ट हो भाई, तुमने चीटिंग करी है क्या? कुछ कुछ अभय बैच के बच्चे बैठे हैं यहाँ पे जो पहले से बता रहे हैं, <laughs> कह रहे हैं एक सेकंड में पहुंच जाएंगे भैया। यार शोभित भैया बड़े तेज है हमारे। कितना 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 कितना? अरे यार देखो, जिन्होंने जिन्होंने पहले कर रखा है वो चीटिंग नहीं करेंगे, जिन जो बच्चे पहली बार सुन रहे हैं उनको उनको करने दो। चौबीस हो गए, चलो थोड़ा सा और टाइम ले लो, बहुत जल्दी हो गए चौबीस हो। भाई देखो रिपीट, कुछ बच्चे बोल रहे रिपीट। शोभित ने अलग सर को देखा थर्टी डिग्री पे, ठीक है, शोभित ने अलग सर को देखा थर्टी डिग्री पे। अलग सर ने बोला आ जाओ यार चाय पीने चलते हैं। तो शोभित को यहां से लेके यहां आने में, निग्लेक्ट कर दो लिफ्ट टाइम, यहां से लेके यहां आने में कितना टाइम लगेगा ये बताना है। यहां से लेके यहां आने में शोभित को कितना टाइम लगेगा बताना है। कितना टाइम लग रहा है जी? बारह सेकंड या छह सेकंड? बारह सेकंड या छह सेकंड? फिर से, फिर से, क्या फिर से? अबे क्वेश्चन समझा तो दिया। जल्दी जल्दी जल्दी, हो गया, पच्चीस हो गए, हो गए। देखो देखो जिसको हो गया बहुत बढ़िया, जिसको नहीं हुआ कोई बात नहीं, शोभित भैया है, अभी नहीं हो पा रहा है, आगे के सवाल आप सारे करोगे, कोई बात नहीं, पहली बारी में नहीं आता समझ में, कुछ बच्चे होते हैं नहीं समझ में आता, कोई बात नहीं, आप आगे करोगे, आपके लिए मैं खड़ा हूं ना। जिनको आ गया बहुत बढ़िया, जिनको नहीं आया और बढ़िया, अब मैं समझाऊंगा, तो टेंशन नहीं लेनी होती है। मैं सोचो, मैं जब मैं जब अपने क्लास में पढ़ता था तो मेरे साइड में दो सौ बच्चे बैठे होते थे कोटा में, तो मैं समझ सकता हूं कि कैसा फील होता है जब आपका आंसर नहीं आता और बाकी बच्चों का आंसर आ जाता है। तो घबराना नहीं है इस पॉइंट पे कि मेरा आंसर नहीं आ रहा भैया, मैं क्या करूं, मैं क्या करूं। एट द एंड आपको भी बोर्ड का एग्जाम देना है, जो आपके से पहले आंसर निकाल रहा है उसको भी बोर्ड का एग्जाम देना है, तो आप सभी के पास संपूर्ण टाइम है, तो टेंशन मत लिया करो अगर मेरे से आंसर नहीं हो रहा है, ठीक है। उन बच्चों को बोल रहा हूं जिनसे नहीं हुआ, आप मेरी कैटेगरी में यार, आप मेरे से भी नहीं होते थे, मेरे को भी इतनी जल्दी नहीं आता था समझ में, बट जब समझ में आ जाता था तो हर सवाल मैं सही करता था। तो इसलिए समझो पहले। देखो भाई यहाँ से यहाँ आने में कितना टाइम लगेगा? Distance equal to speed into time होता है, होता है, होता है, होता है। हमें टाइम फाइंड करना है, स्पीड हमें गिवन है, अगर हमें डिस्टेंस भी पता चल जाए तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड करके हम टाइम निकाल लेंगे। सिंपल सी बात है, जब भी टाइम निकालना है तो distance equal to speed into time लगाएँगे। तो टाइम बराबर हो गया, टाइम बराबर हो गया डिस्टेंस अपॉन स्पीड। स्पीड हमें दे रखी है दो मीटर पर सेकंड, डिस्टेंस निकालना है। डिस्टेंस क्या है? वो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस है, मतलब Next Toppers और पीडब्ल्यू के ऑफिस के बीच का कितना डिस्टेंस है ये हमें निकालना है। कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे? ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। ये दो मीटर है, ये दो मीटर है, तो यहाँ से यहाँ तक का भी ये दो मीटर होगा। अगर मैं इसको आगे जोड़ा दूँ तो ये दो मीटर होगा। भाई दोनों बिल्डिंग सीधी खड़ी है तो ये दो मीटर है तो ये भी दो मीटर है, ठीक है। तो ये कितना हो गया, ये कितना हो गया जब पूरा ये है, और ये कितना होगा, ये होगा, ये होगा eight plus two root three में से माइनस कर दिया मैंने दो, तो ये बन गया six plus two root three, six plus two root three metre बन गया ये। ये कितना हो गया six plus two root three, ये मेरे को मिल गया, ठीक है। ये डी है तो ये भी डी है, ये डी है तो ये भी डी है, ठीक है। अगर इस ट्रायंगल में हम देखें, इस ट्रायंगल में हम देखें, इस ट्रायंगल को कुछ नाम देते हैं ए बी सी। देखना यहाँ तक तो समझ में आया ना, ये दो है, ये दो है, जब ये पूरा eight plus two root three है तो ये होगा eight plus two root three में से ये दो हटा दो तो six plus two root three ये आ गया। हमें ये डिस्टेंस डी निकालना है, ठीक है। तो अगर हम इस ट्रायंगल में देखें, किस ट्रायंगल में, अब सब भूल जाओ इस ट्रायंगल में देखो, अब सब भूल जाओ, सिर्फ इस ट्रायंगल में देखो, इस ट्रायंगल में देखो, जो मैंने हाईलाइट करा है सिर्फ इस ट्रायंगल में देखो। इस ट्रायंगल की अगर हम बात करें तो इसमें मेरे को थर्टी डिग्री के लिए, थर्टी डिग्री के लिए जो हमारा एंगल ए है वो हमें थर्टी डिग्री दे रखा है, ठीक है। परपेंडिकुलर पता है, बेस निकालना है। क्या बोला मैंने? परपेंडिकुलर पता है, बेस निकालना है। परपेंडिकुलर पता है, बेस निकालना है। किस में आएगा, किस में आएगा परपेंडिकुलर और बेस किसमें आता है? टेन में। तो take tan both sides, take tan both sides, तो दोनों तरफ हमने टेन ले लिया, तो यहाँ से बन गया ये टेन ऑफ एंगल ए बराबर टेन थर्टी बन गया, दोनों तरफ टेन ले लिया। तो टेन ऑफ एंगल ए क्या है? Perpendicular upon base. Perpendicular क्या है? Six plus two root three upon में बेस क्या है? बेस ही तो निकालना है, D equal to tan thirty zero one upon root three. ये बन गया, बन गया, बन गया। तो यहाँ से अपना आ गया डी बराबर six root three plus two into three six, तो ये हो गया six into one plus root three. कुछ ऐसा ही बन रहा है, कुछ ऐसा ही बन रहा है, ये कुछ ऐसा ही बन रहा है, सही है, सही है, सही है, सही है, सही है।
सही है सही है, कुछ बच्चों का अब देख लो रूट थ्री भी आ रहा है आंसर में, मैंने थोड़ी सी वैल्यू चेंज कर दी। उस वाले क्वेश्चन में जो मैंने Next Toppers पे दिया था ना, उसका मैं आपको बताता हूँ क्या था क्वेश्चन, उसमें वैल्यूज थोड़ी चेंज थी, अब मेरे को याद आया, मैं बताता हूँ। उसमें मैंने ये two plus eight root three था, two plus eight root three था, तो मैंने थोड़ा सा चेंज कर दिया। तो ये नहीं है जरूरी हमेशा बच्चे सही हो, जिन बच्चों ने सबने ट्वेल्व लिखा था सब गलत है। तो ये हमारा आंसर, ये हमारा डिस्टेंस आ गया, ठीक है, ये हमारा डिस्टेंस आ गया। इसलिए कहता हूँ जल्दीबाजी मत करो, आराम से करो क्वेश्चन को, क्या पता क्वेश्चन में वैल्यूज चेंज हो। हम ऐसा ही करते हैं बोर्ड के एग्जाम में, क्या करते हैं, अरे तो एनसीईआरटी का सवाल है, करना शुरू कर दिया रटा हुआ, उन्होंने वैल्यू चेंज कर दी। तो इसलिए वैल्यूज देखो। तो ए बराबर थर्टी दे रखा था, ठीक है, दोनों तरफ टेन लिया, टेन बराबर परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर क्या है six plus two root three upon में बेस क्या है डी, ठीक है जी। तो ये हो गया perpendicular upon base equal to tan thirty zero one upon root three. तो डी बराबर आ गया, ये मल्टीप्लाई होगा क्रॉस मल्टीप्लाई, तो six root three plus three two जा सिक्स बन जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो six into one plus root three ये बन रहा है हमारा डिस्टेंस। टाइम कैसे पता करेंगे, टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो डिस्टेंस है six into one plus root three upon में स्पीड क्या है अपनी, स्पीड हमें दे रखी है दो, तो ये होगा ही three into one plus root three, two three जा six, three into one plus root three seconds. इतने टाइम में, इतने टाइम में शोभित क्या है, वो पीडब्ल्यू के ऑफिस के नीचे आ जाएगा, शोभित पीडब्ल्यू के ऑफिस के नीचे आ जाएगा। तो three into root three plus one ये आपका आंसर है, three into one plus root three ये हमारा आंसर है। Good, great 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 great, समझ गए, समझ गए। जिनको नहीं समझा फिर से बता रहा हूं, देखो अभी समझ जाओगे सारे आसान होंगे क्वेश्चंस, अभी समझ जाओगे सारे क्वेश्चंस आसान होंगे। देखो हमें बोल रहा, हमें बोला ये दो है, तो मैंने कहा ये दो है तो यहां तक का भी दो होगा, पूरा eight plus two root three है तो इतना होगा six plus two root three, भाई eight plus two root three में से टू हटा दिया तो ये मिल गया मेरे को six plus two root three, पता चल गया। अब इस ट्राइंगल में परपेंडिकुलर मेरे को पता है, बेस मेरे को पता करना है, परपेंडिकुलर पता था, बेस पता करना है, कौन सा यूज करूंगा, कौन सा यूज करूंगा, टेन यूज करूंगा। तो ए बराबर थर्टी में मैंने दोनों तरफ टेन ले लिया, जैसे ही मैंने दोनों तरफ टेन लिया तो मेरी डी की वैल्यू आ गई। जैसे ही मेरी ये डिस्टेंस आ गया, जैसे ही मेरा डिस्टेंस आ गया तो मैंने डिस्टेंस अपॉन स्पीड करा, टाइम निकल गया। मैंने distance upon, distance upon speed करा, टाइम मिल, ठीक है, आ गया, आ गया, आ गया, हो गया, हो गया, हो गया जी, very good, very good, very good. अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। कुछ दुनिया वालों ने ना टर्म्स निकाल दी, कुछ दुनिया वालों ने टर्म्स निकाल दी। उन्होंने बोला, उन्होंने बोला, उन्होंने बोला कि मान लो ये है अपना, ये है मान लो आपका, उसी क्वेश्चन पे आते हैं कुछ इस तरह से। मान लो ये नेक्स्ट टॉपर्स की ऑफिस है, ये नेक्स्ट टॉपर्स का ऑफिस है। एक और क्वेश्चन कर रहा हूं, करवा रहा हूं आपसे मैं। यहां पे मान लो मैं खड़ा हूं, यहां पे मान लो मैं खड़ा हूं, ठीक है, यहां पे मैं खड़ा हूं एस। मैं इस ऑफिस को, मैं इस ऑफिस को, मैं इस ऑफिस को अपनी आंखों से 60 डिग्री पे देख रहा हूं और मैं इस ऑफिस से, इस ऑफिस की हाइट जो है वो है 6 मीटर, तो बताओ मैं यहां से यहां तक कितने डिस्टेंस पे यहां खड़ा हूं, ये कितना डिस्टेंस है, ठीक है। तो ये ए बी है हमारा Next Toppers का ऑफिस ए बी, और ये जो एस है, ये एस जो है यहाँ मैं खड़ा हूं, तो ये ए बी एस ट्रायंगल बन रहा है। तो बताओ ये कितना डिस्टेंस होगा, कितनी दूर मैं खड़ा हूं। तो बच्चा बच्चा कहेगा भैया कोई कोई दिक्कत नहीं है, इस ट्रायंगल ए बी एस में ये हमें एस जो है ये 60 डिग्री दे रखा है। अब मेरे को दोनों तरफ कुछ क्वांटिटी लेनी है, कोई एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो लेना है, क्या लूंगा मैं, क्या लूंगा, कैसे पता चलेगा कि भाई परपेंडिकुलर पता है बेस निकालना है, भाई परपेंडिकुलर पता है बेस फाइंड करना है, तो टेन लूंगा दोनों तरफ, क्योंकि परपेंडिकुलर और बेस टेन में आता है। टेकिंग टेन बोथ साइड्स, दोनों तरफ टेन लूंगा मैं, ले लिया। तो tan tan of angle S बराबर tan sixty, tan angle S मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बे बेस बराबर टेन सिक्सटी क्या होगा, रूट थ्री। तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस मतलब सिक्स अपॉन में बेस क्या है, यही हमें निकालना है, base equal to root three. तो यहां से बेस जो होगा वो होगा सिक्स अपॉन में रूट थ्री, ये आएगा, रेशनलाइज कर देंगे तो इंटू रूट थ्री बटे रूट थ्री कर देंगे, तो ये बन जाएगा थ्री रूट थ्री, ये बन जाएगा थ्री रूट थ्री, ये हमारा आंसर है। क्लियर है? थ्री रूट थ्री सबका आंसर है, थ्री नहीं टू रूट थ्री, हाँ थ्री टू जा सिक्स होता है ना, two root three is the answer, two root three, तो two root three is the answer, two root three metre है सेंटीमीटर, मीटर is the answer. यहां तक क्लियर है, यहां तक क्लियर है, two root three is the answer, two root three is the answer, ठीक है ठीक है ठीक है। ये तो बहुत आसान सवाल था, ऐसे हमने तीन कर लिया। कुछ दुनिया वालों ने नाम दिया, पहला बात उन्होंने ये बताई कि ये जो बंदा है ना इसको हमेशा पॉइंट ऑब्जेक्ट मानेंगे, कंसीडर पॉइंट ऑब्जेक्ट। यहां पे मैंने बंदे की हाइट कंसीडर नहीं करी, तो मैं इसको हमेशा मानूंगा कि आंख ही रखी हुई है, यहाँ पे मैं हमेशा मानूंगा यहाँ पे ये आंख ही रखी हुई है, ठीक है, ये आंख रखी हुई है इस तरह से मान लो। तो consider it as a point object, तो इसको एक पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह मानेंगे अनलेस स्टेटेड, जब तक आपको इसकी हाइट नहीं दे रखी, बोल रखा है कि इंसान जो है वो चार मीटर का है, आपको दे दिया तो बात अलग है, बट जब तक नहीं दे रखा इसको पॉइंट ऑब्जेक्ट मानेंगे अनलेस स्टेटेड, जब तक आपको नहीं दे रखा इसको पॉइंट ऑब्जेक्ट मानेंगे, ठीक है। जो इसने अखियों से गोली मारी और वो टॉप पे गया, अखियों से गोली मारी और ये लाइन टॉप पे गई, तो इस लाइन को बोलते हैं लाइन ऑफ साइट, इस लाइन को बोलते हैं लाइन ऑफ साइट। ये जो आंखों को ज्वाइन कर रहा है, जहां पे वो देख रहा है, भाई वो इसके टॉप को देख रहा है या इसके कोई भी एंगल को देख रहा है, जहां पे भी देख रहा है और जहां से देख रहा है, इन दोनों लाइन को हम कनेक्ट कर दें, इसे कह देंगे लाइन ऑफ साइट। जहां पे देख रहा है और जिस आंख से देख रहा है उसको कनेक्ट कर दें लाइन को, तो उसे कहते हैं हम लाइन ऑफ साइट, ठीक है ठीक है।
हॉरिजॉन्टल से हॉरिजॉन्टल से लाइन ऑफ साइट के बीच का जो एंगल बन रहा है, भाई अभी तक मैं ऐसे देख रहा था, मैंने आँख ऊपर करी तो ये जो एंगल बन रहा है, ये जो एंगल बन रहा है, ये जो एंगल बन रहा है, इस एंगल को दुनिया वालों ने नाम दे दिया angle of elevation, angle of elevation. Horizontal से, हॉरिजॉन्टल से ऊपर देखते हुए हमने अपनी गर्दन को एलिवेट करा तो एंगल ऑफ एलिवेशन होता है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ से हमने ऊपर को देखा तो एंगल ऑफ एलिवेशन होता है। कई बार हम नीचे देख रहे होंगे तो, तो हॉरिजॉन्टल से, हॉरिजॉन्टल से अगर मैं नीचे देखूँगा किसी चीज को तो ये जो एंगल बना, हॉरिजॉन्टल से नीचे मैं देखूँगा तो ये जो एंगल बना, इसे एंगल ऑफ डिप्रेशन कह रहे हैं। ये सिर्फ टर्म्स है, हमें याद रखनी है यार, ये कुछ हमें क्वेश्चंस में आएँगी। तो मान लो मैं यहीं पे खड़ा था और मैं यहाँ पे एक पत्थर को देख रहा हूँ, और मैं यहाँ पे एक पत्थर को देख रहा हूँ, तो मेरी लाइन ऑफ साइट ये हुई, मेरी लाइन ऑफ साइट ये हुई, ये हुई। तो हॉरिजॉन्टल से अभी मैं सामने देख रहा था, मैं नीचे देख रहा हूँ, तो हॉरिजॉन्टल से, ये हॉरिजॉन्टल से, ये हॉरिजॉन्टल से मैंने नीचे देखा तो ये जो एंगल हुआ, ये जो एंगल थीटा बना, इसे कह दिया एंगल ऑफ डिप्रेशन, इसे कह दिया एंगल ऑफ डिप्रेशन। ठीक है, तो एंगल ऑफ एलिवेशन क्लियर हो गया। हॉरिजॉन्टल से ऊपर देखना है और एंगल ऑफ डिप्रेशन मतलब हॉरिजॉन्टल से नीचे देखना है। ठीक है, हमेशा हॉरिजॉन्टल से लेंगे, एक बात याद रखना, हमेशा हॉरिजॉन्टल से नापेंगे, हमेशा हॉरिजॉन्टल से देखेंगे। अरे क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है। डिप्रेशन जो भी तुम्हें यार बोलते हैं, डिप्रेशन ही बोलते हैं। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, इतना समझ में आ गया। बस ये कुछ टर्म्स थे जो हमें समझने हैं। अब हम डायरेक्ट क्वेश्चंस पे जाएँगे, अब हम Most Expected Questions पे जाते हैं जो कि आपके मैक्सिमम सवाल पूछे जाते हैं। किस तरह के आपसे मैक्सिमम बोर्ड में सवाल पूछे जाएँगे वो ये है। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, जल्दी से करो, जल्दी से करो, जल्दी से, जल्दी जल्दी जल्दी। हैप्पी दिवाली जी, हैप्पी दिवाली। भैया आप कितने बजे सोते हो? जितने बजे आपका सारा काम खत्म हो जाता है उतने बजे सो जाता हूँ। आ गए जी क्वेश्चन, आ गए, आ गए। बच्चे बोल रहे हैं भैया क्वेश्चन पे आया करो, ये ना ज्ञान मत पेला करो। ज्ञान नहीं पेल रहा यार, जिस बच्चे को रिवीजन करनी है उसके लिए रिवीजन करवा रहा हूँ। यार मेरे, मेरे बाल अच्छे नहीं है, तुम बता नहीं रहे। एक बार मेरे को बता दो मैं कटिंग करवा लूं क्या? बताओ कटिंग करवा लूं? मेरे को ऐसा लग रहा है मैं तो हीरो लगता हूं बड़े वालों में। बताओ।
तीस मीटर, तीस मीटर, तीस मीटर, तीस मीटर। कोई मेरा आंसर नहीं दे रहा, सबने इग्नोर कर दिया कटिंग वाली बात को। बेटा ठीक है, मतलब ही, मतलब ही कट दिया तुम सबसे, कोई आंसर नहीं दे रहा, सब लगे हुए हैं। अरे भाड़ में जान दे इसकी बात को, आंसर निकालते हैं। हैं बेटा कोई बात नहीं, देखता हूँ तुम्हें, तुम्हें रुको, तुम, तुम, तुम भाई बहुत, बहुत चालाक हो बेटा, सारे चालाक हो, कोई आंसर नहीं दे रहा, सब लगे हुए थर्टी थर्टी थर्टी। अरे रहने दो इसकी, इसकी बात पे कौन देगा, थर्टी लिख देते हैं। रुको बेटा रुको रुको, तुम्हें तो ऐसी मैथ्स पढ़ाऊँगा, तुम सौ बटे सौ क्या, तुम एक सौ दस बटे सौ लाओगे। अरे यार एलपी तो लिखा ही नहीं, हैशटैग एलपी, एलपी मतलब लल्लू प्रॉब्लम है जी। ये सीबीएसई 2011 में एक नंबर का पूछा गया सवाल है भाई साहब, ये सीबीएसई करा है 2011 में एक नंबर का सवाल पूछा हुआ है भाई साहब। तो हमें कैसे पता चलेगा कि ये कौन सा है, ये हमें कैसे करना है? तो हमें बोला गया angle of elevation of top of a tower. देखो एंगल ऑफ एलिवेशन, इसलिए मैं आपको बता रहा था कि वो टर्म्स हमें पता होनी चाहिए, ध्यान से समझना। एंगल ऑफ एलिवेशन हमें दे रखा है of a top of tower from a point on ground. तो मान लो ये हमारा ग्राउंड है, इस ग्राउंड पे एक टावर खड़ा हुआ है जी, ये हमारा टावर खड़ा हुआ है। तो मान लो टावर हमारा ए बी है, तो इस ए बी टावर के टॉप को कोई देख रहा है, तो मान लो यहाँ से, यहाँ से कोई बंदा इसके टॉप को देख रहा है, तो इसके टॉप को देख रहा है, तो एंगल ऑफ एलिवेशन क्या होगा, हॉरिजॉन्टल से ऊपर कितना देख रहा है, तो हॉरिजॉन्टल से ऊपर जो देख रहा है हमें दे रखा है angle of elevation is, is 45 degree, ठीक है। इस तरह के बहुत सवाल हैं, आप देखोगे 11 में, 12 में, 13 में, 14 में, इस तरह के सवाल भरे हुए हैं। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि कितने लल्लू सवाल आते हैं आपके सीबीएसई के बोर्ड के एग्जाम में, आपके इस वाले में भी आ सकते हैं, एक नंबर के सवाल आते हैं ऐसे। तो बोल रखा है कि हमें, uh, which is 30 metre away from the foot, तो हमें बोल रखा है यहां से ये 30 मीटर है। तो angle of elevation of top of tower from a point on ground, इस पॉइंट से टॉप ऑफ टावर का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है 45 डिग्री और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस 30 मीटर, हमसे पूछ ले हाइट ऑफ टावर निकाल। मतलब इससे आसान कोई सवाल, इससे आसान कोई सवाल पूछ सकता है क्या, इससे आसान कोई सवाल पूछ सकता है क्या? मतलब ऐसे सवाल तो हमने रिवीजन में भी शुरू में कर दिया था, खत्म। तो हमें बोल रखा है ये बताओ हाइट क्या होगी, तो देखो जी, तो हमें सी बराबर 45 दे रखा है, सी बराबर 45 दे रखा है, दे रखा है। तो परपेंडिकुलर और ये बेस, परपेंडिकुलर हमें निकालना है, बेस पता है, तो taking tan both sides, taking tan both side, दोनों तरफ टेन ले लेंगे।
तो दोनों तरफ टेन ले लेंगे तो टेन ऑफ एंगल सी बराबर टेन फोर्टी फाइव। तो टेन ऑफ एंगल सी बराबर परपेंडिकुलर अपॉन में बेस बराबर टेन फोर्टी फाइव इज वन। तो परपेंडिकुलर क्या है, एच, यही है निकालना है, बेस क्या है तीस बराबर एक, तो एच बराबर आ गया थर्टी मीटर। मतलब लल्लू सवाल, लल्लूएस्ट सवाल बोल दूंगा इसे मैं, लल्लू नहीं लल्लूएस्ट सवाल। और ऐसे आप सवाल देखोगे सीबीएसई ने भर रखे हैं, भर रखे हैं ऐसे सवाल, सीबीएसई ने ऐसे सवाल भर रखे हैं। अब इस वाले को करते हैं, ठीक है ठीक है ठीक है, इस वाले को करते हैं। मैं आपको बताना चाह रहा हूं, आप ये सोचोगे कि भैया आप इतने आसान सवाल क्यों करवाते हो, मुश्किल करो, अरे सीबीएसई ऐसे पूछती है, तो आपको अभी सीबीएसई के सवाल के हिसाब से करना है ना। मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन क्या है जो सीबीएसई लगातार पूछती है। देखो ये देखो सवाल, आप, आप मतलब देखते कर दो ऐसा सवाल, ऐसा लल्लू सवाल है ये। तो angle of depression of a car parked on the road from top of a डेढ़ सौ मीटर हाई टावर is thirty degree. तो हमें बोला गया है, हमें बोला गया है कि एक टावर है, इस टावर के टॉप से, इस टावर के टॉप से कोई एक कार को देख रहा है, यहाँ पे एक कार खड़ी है, उसको देख रहा है नीचे को ऐसे। एंगल ऑफ डिप्रेशन मतलब हॉरिजॉन्टल से कितना नीचे देख रहा है, तो एंगल ऑफ डिप्रेशन मतलब ये हो गया अपना, यहां से हॉरिजॉन्टल से ये। तो angle of depression of a car parked on the road from top of डेढ़ सौ मीटर हाई टावर, ये हाई टावर है डेढ़ सौ मीटर का, यहां से कोई देख रहा है, कितना एंगल ऑफ डिप्रेशन थर्टी डिग्री। तो बताओ distance of car from tower, दो हज़ार चौदह में एक नंबर का सवाल है। ये डिस्टेंस हमें बताना है कितना है, ये डिस्टेंस बताना क्या है, कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, इजी पीजी कैसे निकालेंगे। मान लो ये ए है, ये बी है, ट्रायंगल देखो, हमेशा ट्रायंगल ढूंढो, ये ए बी सी है, ठीक है, ट्रायंगल ढूंढो, इस ट्रायंगल की हम बात कर रहे हैं, इस ट्रायंगल की हम बात कर रहे हैं, और भैया यहाँ तो थर्टी डिग्री ऊपर है, कैसे पता करेंगे भैया ये थर्टी डिग्री तो ऊपर है। हमने एक चीज पढ़ी थी, हमने एक चीज पढ़ी थी कि अगर दो पैरेलल लाइंस हैं, इन दो पैरेलल लाइंस में अगर एक ट्रांसवर्सल जा रहा है तो ये एंगल और ये एंगल बराबर होते हैं, ये एंगल और ये एंगल भी बराबर होते हैं। जहां पे भी हमें ऐसे जेड बनता हुआ दिखता है, देख रहे हो ये जेड बन रहा है, तो ये जेड बनते हुए जो एंगल होते हैं ये बराबर होते हैं, ये एंगल बराबर होते हैं। तो आप देखो, तो आप देखो यहाँ पे ये जेड बन रहा है ऐसे, तो अगर ये थर्टी है तो ये भी थर्टी होगा। बस उस बाहर वाले एंगल को हमने अंदर ले लिया, उस बाहर वाले एंगल को हमने अंदर ले लिया। ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल कहते हैं ना, कि दो पैरेलल लाइन और एक ट्रांसवर्सल, तो ये एंगल और ये एंगल बराबर हो गए। बस इतना काम करना था, बाहर वाले एंगल को अंदर ले लिया, बस अब तो काम खत्म ना। सी बराबर थर्टी दे रखा है हमें, परपेंडिकुलर पता है बेस निकालना है, टेन लूंगा फिर से भी, taking tan both sides, taking tan both sides, दोनों तरफ टेन ले लिया, तो टेन ऑफ एंगल सी बराबर टेन ऑफ एंगल थर्टी हो गया, टेन ऑफ एंगल सी बराबर टेन थर्टी डिग्री हो गया। तो टेन सी मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर अपॉन में बेस बराबर tan thirty zero one upon root three. तो परपेंडिकुलर क्या है डेढ़ सौ अपॉन में बेस तो हमें निकालना ही है D equal to one upon root three. तो डी जो हो गया वो हो गया, डी जो हो गया वो हो गया डेढ़ सौ रूट थ्री मीटर, डेढ़ सौ root three metre. This is the answer, डेढ़ सौ रूट थ्री मीटर। आ गया, आ गया, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। ऐसे सवाल पूछती है भाई साहब सीबीएसई, देखो आप हमसे इतने बड़ी बड़ी सवाल करवाते हैं, आरडी शर्मा ये वो, ये पूछ रही है। अगला देखो, अगला देखो, जल्दी से जल्दी से, तीन मार्क्स का सवाल है सीबीएसई 2011 का। ये जो आपको लेडर वाले सवाल हैं, ये जो आपके लेडर वाले सवाल हैं, ये सवाल आप देखोगे सीबीएसई को इससे इतना प्यार है कि भाई साहब एक सीढ़ी अटकी पड़ी और ये वो, ये भाई क्या है, मतलब क्या है, क्या है। देखो जल्दी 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 करो, जल्दी करो, जल्दी जल्दी जल्दी। मैं आपको टाइम इसलिए दे रहा हूं क्योंकि पिछले लेक्चर में मेरे को बच्चे बोल रहे थे कि भैया हमें सॉल्व करने का भी टाइम दो, क्योंकि मैं सॉल्व कर दूंगा तो वो स्पून फीडिंग हो जाएगी, तो इसलिए मैं आपको दो दो मिनट का टाइम दूंगा। अल्ट्रा प्रो मैक्स लल्लू क्वेश्चन है ये, बिल्कुल मेरी जान। हार्ड क्वेश्चन पे धीरे धीरे आएंगे ना, मैं पहले ही, मैं शुरुआत ही बिल्कुल क्लाउड वाले क्वेश्चन से कर दूंगा तो कैसे करोगे? तो हार्ड क्वेश्चन पे धीरे धीरे आते हैं, पहले हम आसान आसान करेंगे फिर धीरे धीरे लेवल बढ़ाएंगे ना। भैया आपके नोट्स में के क्यूब बी का मतलब क्या है? के क्यूब बी का मतलब होता है मेरी जान कुछ काम की बात, मतलब जैसे नोट होता है ना, तो नोट को हम के क्यूब बी लिख देते हैं, तो कुछ काम की बात। कुछ बच्चे बोल रहे थे भैया पिछली वाली क्लास में सेवन ट्वेंटी पी था, वन एट, टेन एटी पी कर दो, तो आज टेन एटी पी वाला मैंने कर दिया। वो कह रहे हैं कटिंग की जरूरत नहीं है भैया, अच्छे लग रहे हो, ठीक है जी, थैंक यू थैंक यू। देखो देखो ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। बोला गया है, बोला गया है इस लल्लू सी प्रॉब्लम में ये बोला गया है, इस लल्लू सी प्रॉब्लम में ये बोला गया है कि एक लेडर है 6 मीटर की जो कि 45 डिग्री बनाती है with the floor while leaning against the wall of the room. तो मान लो ये हमारी वॉल है रूम की, ये हमारी वॉल है एक रूम की, ठीक है, ये हमारी वॉल है। तो ये जो लेडर है ये 45 डिग्री बना रही है विद द पैंतालीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री विद द फ्लोर, तो पैंतालीस डिग्री विद द फ्लोर बना रही है, ठीक है। ये हमारी लेडर है, लेडर मतलब सीढ़ी। If the foot of the ladder is kept fixed, foot ऐसे की ऐसी है, and it is made to lean against the opposite wall of the room, it made an angle of 60 degree with the floor. मतलब ये फ्लोर यहाँ पे फिक्स कर दिया, ये जो फुट है इसका ये यहाँ फिक्स कर दिया और अपोजिट वॉल पे इसको घुमा के ले गए। मतलब कि मतलब अपोजिट वॉल मतलब बिल्कुल सामने यहाँ पे वॉल थी ये, तो हमने क्या करा, इसका ये फुट फिक्स रखा, फुट फिक्स रखा और इसको ऐसे घुमा के, इस लेडर को ऐसे घुमा के यहाँ रख दिया, यहाँ रख दिया इस वॉल पे। अब जो एंगल बना रहा है ये 60 डिग्री बना रही है, अब जो एंगल बना रही है 60 डिग्री बना रही है with the floor. Find the distance between the two walls. ये पूरा डिस्टेंस जो है ये हमें निकालना है, ये पूरा डिस्टेंस जो है ये हमें निकालना है डी, ठीक है, ये हमें निकालना है डी। क्लियर है? लेडर की लेंथ हमें दे रखी है 6 मीटर, ये एक हमारे पास इंफॉर्मेशन है, ये एक और इंफॉर्मेशन हमें दे रखी है, ये 6 मीटर है। उसी लेडर को उठा के यहां डाला है तो ये भी 6 मीटर है। बस अब हमें बताना है इन दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है। क्या आ रहा है जी, क्या आ रहा है जी, क्या आ रहा है? Four root three, twelve root three, twelve upon root two, nine metre. कैसे कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, कैसे कर रहे हो? भाई देखो, भाई देखो, हमारा काम होता है ट्रायंगल ढूंढना। जहां हमें राइट एंगल ट्रायंगल मिलेगा वहां TRIGONOMETRY लगाएंगे, जहां हमें राइट एंगल ट्रायंगल मिलेगा वहां TRIGONOMETRY लगाएंगे। तो देखो एक ट्रायंगल हमें यहां दिख रहा है तो इसमें TRIGONOMETRY लगा लेते हैं, एक ट्रायंगल ये दिख रहा है इसमें TRIGONOMETRY लगा लेते हैं। ये पता चल गया, ये पता चल गया, दोनों को ऐड कर देंगे। अरे क्या बोला मैंने कि मान लो ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है, ये ई है। तो ये जो डी है, ये जो डी हमें निकालना है, ये जो डी हमें निकालना है, ये जो डिस्टेंस हमें निकालना है, ये क्या होगा? BC plus CE, BC plus CE ही तो होगा, होगा भाई। बीसी निकाल लूं, सीई निकाल लूं, दोनों को ऐड कर दूं तो टोटल, टोटल डी निकल जाएगा। तो बीसी निकालने के लिए क्या करूंगा मैं, इस ट्रायंगल में लगाऊंगा कि ये जो एंगल है 45 है, मेरे को हाइपोटेन्यूज पता है, मेरे को हाइपोटेन्यूज पता है, मेरे को परपेंडिकुलर फाइंड करना है, मेरे को हाइपोटेन्यूज पता है, परपेंडिकुलर फाइंड करना है। हाइपोटेन्यूज और परपेंडिकुलर किसमें आता है? साइन में आता है। तो मैं लिख दूंगा साइन सी बराबर साइन 45, ऐसे लिख दूंगा मैं। भाई सी जो है सी 45 है तो साइन सी बराबर साइन 45 कर दिया मैंने, बिल्कुल। साइन सी बराबर परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर, पर परपेंडिकुलर को निकालना है मुझे, तो मैं परपेंडिकुलर लेके रहा हूं भाई। क्यों ले रहा हूं मैं परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर क्यों ले रहा हूं? एक सेकंड, एक सेकंड, अरे साइड हो जा भाई, ये कैसे अंदर जाएगा?
हाँ मैं परपेंडिकुलर तो निकालना नहीं है, मेरे को तो बेस निकालना है, मेरे को तो बेस निकालना है, ये परपेंडिकुलर की जरूरत नहीं है, मेरे को तो बेस निकालना है, मेरे को तो ये बेस की जरूरत है, ये बेस की जरूरत है। तो बेस है बीसी और ये हाइपोटेन्यूज, तो पर बेस और हाइपोटेन्यूज किसमें आता है, बेस और हाइपोटेन्यूज किसमें आता है, कॉस में। तो यहां मैं लूंगा कॉस ऑफ एंगल सी बराबर कॉस 45। भाई परपेंडिकुलर की जरूरत कोई है, मेरे को तो बेस निकालना है, बीसी निकालना है, तो कॉस मतलब होगा बेस, बेस मतलब बीसी अपॉन में हाइपोटेन्यूज क्या है, हाइपोटेन्यूज है 6 बराबर कॉस 45 1 अपॉन रूट टू। तो यहां से आ गया बीसी बराबर आ गया 6 अपॉन रूट टू, ये बीसी आ गया। यहां से मैं सीई निकाल पाऊंगा, सीई कैसे निकालूंगा, वही हाइपोटेन्यूज और बेस, तो कॉस ऑफ एंगल सी बराबर कॉस ऑफ 60 हो जाएगा। भाई सी बराबर 60 है, दोनों तरफ कॉस ले लिया तो कॉस ऑफ एंगल सी बराबर कॉस ऑफ 60 हो गया। तो कॉस ऑफ 60 मतलब बेस, बेस है सीई, सीई अपॉन में, अपॉन में हाइपोटेन्यूज है 6 बराबर कॉस 60, कॉस 60 वन बाई टू। तो यहां से आ गया सीई की वैल्यू जो आ गई वो आ गई 3। जब सीई 3 मिल गया, बीई सिक्स अपॉन रूट टू मिल गया, तो डी क्या होगा, जो डी हमें निकालना है वो क्या है, बीसी प्लस सीई तो है। तो बीसी क्या निकाला हमने, six upon root two plus ये क्या निकाला हमने 3, तो six upon root two plus three is the answer, six upon root two plus three. Cos ही लेंगे, कॉस ही लेंगे, बच्चे लिख रहे हैं ना, वो मैंने साइन पता नहीं क्यों ले लिया भाई, परपेंडिकुलर की जरूरत ही नहीं है तो मैं तो साइन क्यों लूंगा, मेरे को बेस और हाइपोटेन्यूज की जरूरत है तो कॉस लूंगा। तो ये हो गया, अब इसको रेशनलाइज कर दो तो ये हो गया six upon root two into root two बटे रूट टू प्लस थ्री, तो ये हो जाएगा टू, तो टू थ्री या six, three root two plus three, तो ये हो जाएगा three into one plus root two, three into one plus root two is the answer. तो ये है दोनों के बीच का डिस्टेंस, ये है दोनों के बीच का डिस्टेंस मीटर में। क्लियर? क्लियर है? Three into root two plus one या three into one plus root two एक ही बात है, ये रहा। क्लियर है? क्लियर है? इजी पीजी, इजी पीजी। तो मेन चीज है कि आपको क्वेश्चन समझ में आना चाहिए, मेन चीज है आपको क्वेश्चन समझ में आना चाहिए। आप क्वेश्चन की अगर फिगर बना लोगे, फिगर बनाने के बाद कुछ नहीं है सवाल, मेन चीज है क्वेश्चन की फिगर समझ में आनी चाहिए। लेडर वाले सवाल बहुत बार आते हैं आपके एग्जाम में, तो आपको पता होना चाहिए लेडर वाले सवाल कैसे करते हैं, ठीक है। लेडर वाले सवाल बहुत सारे आते हैं एग्जाम में, तो आपको पता होना चाहिए लेडर वाले सवाल कैसे करते हैं। कुछ भी नहीं है, जैसा इन्होंने क्वेश्चन में बोला वैसे मैंने फिगर बनाई। फिगर बनाने के बाद मैंने कहा यार कोई बात नहीं, इससे हम बेस निकाल लेंगे, इसमें लगा के इसके बेस निकाल लेंगे, दोनों को ऐड कर देंगे आंसर, दोनों को ऐड कर देंगे आंसर, ठीक है।
भैया डायग्राम वाले क्वेश्चन में डायग्राम कैसे बनाएं? मेरी जान देख, डायग्राम जितने ज्यादा तू क्वेश्चन प्रैक्टिस करेगा तेरे को समझ में आने लग जाएगा कि ये किस तरह का बोल रहे हैं। इसलिए मैं आपसे मैक्सिमम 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 मैं आपसे क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करवाने की कोशिश करूंगा, ठीक है भैया। सेक भी ले सकते हैं, ले सकते हैं, सेक भी ले सकते हैं बिल्कुल भाई। सेक और कॉस एक दूसरे का उल्टा ही तो है, बिल्कुल ले सकते हैं भैया। इसमें दूसरी वाली हाइपोटेन्यूज को ही छह दी है मेरी जान। इसमें बोला यही लेडर को उठा के, ये लेडर है ऐसे लगी हुई है, इसी लेडर को उठा के हमें यहाँ पे रख दिया, तो लेडर की लेंथ तो सेम रहेगी ना। लेडर को कि काट दिया हमने, लेडर छह मीटर की पहले थी, वही लेडर उठा के इस तरफ दूसरी दीवार पर रख दी। ऐसे मान लो ये दो दीवार है, तो एक दीवार पे पहले ऐसे लगी हुई थी, अब उसी का उठा के बस ऐसे कर दिया, तो लेडर की तो लेंथ छह मीटर की रहेगी। अरे क्लियर है? लीन मतलब ऐसे टिका दिया, लीन मतलब टिका दिया। क्लियर? क्लियर है भैया? आपके लिए तो बोर्ड का पेपर भी लल्लू प्रॉब्लम ही है। बिल्कुल है यार, तुम्हारे लिए भी होगा, तुम्हारे लिए भी होगा। बस मेन चीज है कंसिस्टेंसी से ध्यान से समझते जाओ जो जो बता रहा हूं, ध्यान से करो, जल्दी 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 इस वाले सवाल को ट्राई करो। You have two minutes to solve this question. मैं नीचे इसलिए हो जाता हूं जिससे आपको क्वेश्चन दिख जाए। आपको क्वेश्चन मत लिखो, ये पूरी स्लाइड्स आपको मिल जाएंगी। आप एक रफ कॉपी लेके बैठो और आप बस क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करो। आप ये मत करो कि मैं क्वेश्चन लिखूंगा भी साथ में। ये स्लाइड्स आपको दे तो देता हूं मैं टेलीग्राम में, तो उसमें क्वेश्चन लिखे तो हुए हैं, तो क्वेश्चन लिखने में क्यों टाइम ले रहे हो कार्तिक जी? क्वेश्चन मत लिखो। इजी पीजी लेमन स्क्वीजी, बढ़िया।
भाई मतलब मेरे को इतना अच्छा लग रहा है, करीब अभी दस हज़ार बच्चे थे, कुछ बच्चे चले गए हैं, बट इतने सारे बच्चे, इतने सारे बच्चे इस समय पे, मेरे को लग रहा था आज बच्चे सब सेलिब्रेशन में लगे होंगे, पर दस हज़ार बच्चे करीब आज हमारे साथ यहाँ पे लगे हुए हैं। मतलब यार प्यार हो जाता है भाई तुम लोगों से, तुम कितनी, कितना मतलब शिद्दत से लगे हुए हो, मतलब तुम बिल्कुल सही में ना, मैं जो बोलता हूँ, जो बच्चे भीड़ से अलग होकर कुछ चीज़ करते हैं ना, जो लोग भीड़ से अलग होकर कुछ चीज़ करते हैं ना, वो एक अलग लेवल पे जाते हैं। आप मतलब सही में सल्यूट है भाई, सल्यूट है। इस समय पे आप लगे हुए हो, मेरे साथ पढ़ रहे हो, बहुत ही बढ़िया। मतलब मेरे को ऐसे गर्व सा फील हो रहा है वो कि हाँ मेरे बच्चे हैं, मेरे स्टूडेंट्स हैं। गुड। भैया सर्कल अच्छे से पढ़ाना, बिल्कुल अच्छे से पढ़ाऊंगा, मेरा प्रॉमिस है। सारे, सारे चैप्टर्स बहुत अच्छे से रिवाइज करेंगे। देखो जी, देखो जी, देखो जी, angle of elevation of an aeroplane from a point on ground is 60 degree. एक एक लाइन करके पढ़ो, ज्यादा नहीं कि पूरा एक बार पढ़ लूंगा, नहीं नहीं नहीं, एक एक लाइन करके पढ़ो। मैं भी एक एक लाइन कर, मैं आज पहली बार ये क्वेश्चन देख रहा हूं, ये स्लाइड्स किसी और ने बनाई है। मैंने तो ये बोल दिया था कि जितने भी सीबीएसई के क्वेश्चंस हैं उन सबको आपको अच्छे से अरेंज करना है। तो जो एक्सपर्ट है इस चीज में, उस बंदे को मैंने बोल रखा है, तो उस बंदे ने आज स्लाइड्स बनाई है। कल वाली मैंने बनाई थी, आज वाली मैंने कहा और अच्छी बनाओ, तो मैंने एक्सपर्ट वाले बंदे को दे दी जिसको पता है मैथ्स में और अच्छे से, टीचर को पता है और अच्छे से, उनको मैंने बोल दिया, तो उन्होंने दिया है। तो मैं भी पहली बार पढ़ रहा हूं आपके लिए क्वेश्चन, तो इसलिए जैसे जैसे मैं पढ़ रहा हूं वैसे वैसे समझो। तो आपको बोल रखा है angle of elevation of an aeroplane from a point on ground is 60 degree. ठीक है जी, तो हमारे को एक एरोप्लेन दे रखा है, मान लो ये एरोप्लेन है, ये एरोप्लेन है हमारा, तो किसी एक पॉइंट से एंगल ऑफ एलिवेशन जो है वो 60 डिग्री है। एंगल ऑफ एलिवेशन मतलब हॉरिजॉन्टल से कितना ऊपर देख रहा हूं, तो ये 60 डिग्री है। After a flight of 30 seconds the angle of elevation become 30 degree. थोड़ी देर बाद ये एंगल ऑफ एलिवेशन कितना हो गया, 30 डिग्री हो गया। अब मेरे को ये सोचना है कि वो 30 डिग्री, अब भाई मेरे को क्या पता फ्लाइट इधर जा रही है या उधर जा रही है, कैसे पता करेंगे? देखो देखो, सोचो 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 सोचो, 60 डिग्री क्या होगा? 60 डिग्री होगा कुछ ऐसा, ये 60 डिग्री होगा। 30 डिग्री क्या होगा? 30 डिग्री क्या इसके ऊपर होगा या नीचे होगा? नीचे होगा, नीचे होगा। तो नीचे होगा तो 30 डिग्री होगा, मतलब कि फ्लाइट आगे गई है। जब पहले 60 पे देख रहा तो फ्लाइट यहां थी, 30 पे देख रहा फ्लाइट आ गया, समझ गए? तो फ्लाइट मतलब उस तरफ जा रही है, इससे दूर जा रही है, flight is going away from him. तो angle of elevation of aeroplane from point of ground is 60 degree, पहले 60 डिग्री है। After a flight of 30 seconds ये थोड़ा सा आगे गई यहां से, और कितना आगे गई, 30 सेकंड आगे गई, कितना आगे गई, 30 सेकंड्स आगे गई। तो इसके बाद कितना हो गया एंगल ऑफ एलिवेशन, 30 डिग्री हो गया, 60 से 30 हो गया यहां पे जाने पे, तो ये कितना हो गया, ये 30 डिग्री हो गया।
ये कितना हो गया जी? ये थर्टी डिग्री हो गया। If the airplane is flying at a constant height of 300 root three, हमें बोला कि इसकी जो हाइट है ये हमेशा 300 रूट थ्री पे जा रहा है, मतलब ये सीधे जा रहा है, ऐसे ऊपर या ऐसे नीचे नहीं जा रहा, कांस्टेंट हाइट पे जा रहा है थर्टी, तीन हजार रूट थ्री पे। तो ये जो हाइट है ये तीन हजार रूट थ्री मीटर, और ये हाइट हमेशा तीन हजार रूट थ्री बोल रखा है इन्होंने, कांस्टेंट है, तीन हजार रूट थ्री पे जा रहा है, इतने मीटर पे ये जा रहा है। Find the speed of airplane, हमें बताना है कि ये किस स्पीड से आगे बढ़ रहा है, क्या स्पीड है। स्पीड कैसे पता करते हैं जी? स्पीड कैसे पता करते हैं? स्पीड बराबर होता है distance upon time, distance upon time. तो हमें, तो हमें, तो हमें, तो हमें, तो हमें यहां से यहां तक का टाइम पता है, ये हमें पता है थर्टी सेकेंड्स है, तो नीचे तो थर्टी आ गया, पर यहां से यहां तक का डिस्टेंस कितना है अगर वो पता चल जाए तो डिस्टेंस अपॉन टाइम कर देंगे। भाई डिस्टेंस अपॉन टाइम, जहां का टाइम उसी का डिस्टेंस लेंगे ना, ये कोई कि डिस्टेंस ये वाला ले लेंगे, नहीं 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 भाई, इतने का टाइम पता है तो इतने में ही कितना डिस्टेंस कवर करा है वो हमें निकालना है। मतलब हमें ये डिस्टेंस निकालना है, ये डिस्टेंस डी, ये ऊपर वाला डी है तो नीचे वाला भी डी, ठीक है ठीक है। ये तीन सौ रूट थ्री है, तीन हजार रूट थ्री है, ये भी तीन हजार रूट थ्री है। ट्रायंगल ढूंढो, ट्रायंगल ढूंढो कौन से, मेरे को ये डी निकालना है। मेरे को ट्रायंगल कौन कौन से दिख रहे हैं यहाँ पे? एक ट्रायंगल तो मेरे को ये दिख रहा है ए बी सी, और एक ट्रायंगल मेरे को दिख रहा है सी, इसको बोल देंगे डी और ये ई। तो मेरे को दो ट्रायंगल दिख रहे हैं, दोनों ट्रायंगल का यूज करूंगा मैं तो जी। कौन कौन से दो ट्रायंगल दिख रहे हैं देखो, एक तो ये ट्रायंगल दिख रहा है मेरे को और एक ये ट्रायंगल दिख रहा है मेरे को, ये दो ट्रायंगल दिख रहे हैं मेरे को, इन दोनों का यूज करेंगे। कैसे यूज करेंगे देखो, मेरे को ये निकालना है बीई, ये निकालना है, तो पहले छोटे वाले ट्रायंगल से मैं ये निकालूंगा, बड़े वाले ट्रायंगल से मैं ये पूरा निकालूंगा। तो इस पूरे में से अगर मैं ये हटा दूं तो मेरे को डी मिल जाएगा। भाई अगर मैं पूरे ये जो सीई है, सीई में से मैं माइनस कर दूं, सीई में से मैं माइनस कर दूं क्या बी सी बी, तो बराबर बीई मिल जाएगा मेरे को। इस पूरे में से अगर इसे माइनस कर दूं तो ये मिल जाएगा बीई। तो मेरे को ये पूरा चाहिए और ये चाहिए, तो ये पूरा और ये चाहिए बस। कैसे निकालेंगे? सबसे पहले हम इस छोटे वाले ट्रायंगल को लेते हैं। In triangle, in triangle A B A C B, A C B, in triangle को लें। सब भूल जाओ, बस इस ट्रायंगल को देखो, जिससे मेरे को बीसी पता चल जाएगा। बीसी पता चल जाएगा तो ये बीसी पता चल जाएगा, सी बी बीसी एक ही बात होती है। तो इस ट्रायंगल में अगर मैं लूं, इस ट्रायंगल में अगर मैं लूं तो 60 डिग्री ये है एंगल सी। मेरे को क्या पता करना है? मेरे को परपेंडिकुलर पता है, मेरे को बेस पता करना है। परपेंडिकुलर पता है, बेस पता करना है। परपेंडिकुलर और बेस किसमें आता है? टेन में। तो take tan both sides, take tan both sides.
तो दोनों तरफ टेन ले लेंगे, तो टेन ऑफ सी बराबर टेन ऑफ सिक्सटी, तो यहाँ से आ जाएगा टेन ऑफ सी मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर क्या है तीन हजार रूट थ्री अपॉन में बेस क्या है C B equal to tan sixty zero one by root three one root three, तो यहाँ से रूट थ्री से रूट थ्री गया तो सी बी बराबर आ गया तीन हजार मीटर। तो इस पूरी इक्वेशन में ये सी बी तीन हजार मिल गया मेरे को। सीई और निकालना है, ये पूरा सीई और निकालना है, तो ये बड़ा वाला ट्रायंगल लूँगा, ये बड़ा वाला ट्रायंगल लूँगा, ये बड़ा वाला, ये बड़ा वाला। तो in triangle D C E, D C E, D C E में अगर मैं जाऊँ तो अब इस समय पे एंगल सी किसके, इसके लिए एंगल सी अब थर्टी बन रहा है। तो टेकिंग क्या लेंगे अब हम, परपेंडिकुलर पता है, बेस निकालना है, पूरा सीई निकालना है, तो वही टेन ले लेंगे, टेन सी बराबर टेन थर्टी। तो टेन सी बराबर परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर क्या है तीन हजार रूट थ्री अपॉन में बेस क्या है सीई, यही निकालना है, equal to tan thirty zero one upon root three. तो यहाँ से अगर मैं निकालूं तो सीई की वैल्यू आ जाएगी, ये इधर क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो बन जाएगा root three into root three three बन जाएगा, और थ्री इंटू थ्री थाउजेंड हो जाएगा नाइन थाउजेंड, नौ हजार मीटर ये बन गया सीई। तो सीई कितना हो गया नौ हजार आ गया यहाँ से। जब मेरे को सीई नौ हजार पता है और ये ये पता है तो बीई कितना हो गया नौ हजार में से तीन हजार गए तो बीई बराबर आ गया छह हजार, बीई छह हजार मिल गया। तो ये डी मेरे को छह हजार मिल गया, यही क्या है, यही तो स्मॉल डी है, ये डी मेरे को छह हजार मिल गया, तो डी छह हजार मिल गया, तो ये डिस्टेंस यहाँ पे छह हजार लिख दूँगा मैं, तो ये हो जाएगा स्पीड। तो स्पीड बराबर हो जाएगा छह हजार अपॉन तीस, एक से ये गया थ्री टू जा सिक्स, दो सौ, तो दो सौ मीटर पर सेकेंड, दो सौ metre per second is your answer, दो सौ metre per second is your answer. ठीक है जी, दो सौ metre per second is your answer, ये हमारा आंसर है, दो सौ मीटर पर सेकेंड, दो सौ मीटर पर सेकेंड। अरे क्लियर है, अरे क्लियर है भैया, लाइक करने को कह दो वीडियो को यार, जिसका मन करेगा, जिसको अच्छा लगेगा वीडियो पर आप लाइक करेगा। ठीक है, 200 metre per second is the answer. भाई 200 मीटर पर सेकंड से ये जो हवाई जहाज है ये भाग रहा है उस तरफ को तेज। क्लियर है? अरे क्लियर है, अरे क्लियर है, अरे क्लियर है, क्लियर है भैया। सीबीएसई को टेन से बहुत प्यार है यार, टेन में मतलब है ही क्या, zero one upon root three one root three not defined, काम खत्म। जल्दी से नोट डाउन कर लो जिसको भी नोट करना है, हम आगे बढ़ते हैं। बहुत इजी सवाल था, कुछ नहीं था। इस ट्रायंगल में लगाया, छोटे वाले में, बड़े वाले में लगाया, डिस्टेंस निकाली, डिस्टेंस अपॉन टाइम करा, आंसर आ गया स्पीड, डिस्टेंस अपॉन टाइम करा, स्पीड आ गया। जल्दी से लिख लो।
ठीक है, क्लियर है भैया? बेसिक वालों के लिए या स्टैंडर्ड वालों के लिए? जब सबसे पहली बार स्टैंडर्ड और बेसिक आया था ना, जब सबसे पहली बार स्टैंडर्ड और बेसिक इन्होंने डिवाइड करा था, तब जो एग्जाम हुआ था उसमें एक्सपेक्ट सबने ये करा था कि बेसिक वाला आसान आएगा, स्टैंडर्ड वाला मुश्किल आएगा। सीबीएसई उल्टा हुआ, स्टैंडर्ड वाला आसान आ गया, बेसिक वाला मुश्किल आ गया। अगली बारी में वैसा ही हुआ जैसा कि भाई स्टैंडर्ड में मुश्किल आया, बेसिक में आसान आया। तो हम ये नहीं बोल सकते कि स्टैंडर्ड में आसान आएगा, बेसिक में मुश्किल आएगा, बेसिक में आसान आएगा, स्टैंडर्ड में मुश्किल आएगा, नहीं बोल सकते। तो इसलिए ये मैं डिफरेंशिएट करके पढ़ाता ही नहीं हूं, मैं तो कॉन्सेप्ट बताने में फोकस करता हूं। कॉन्सेप्ट क्या है? ट्रायंगल ढूंढो, आंसर निकालो। अब चाहे आप इसमें कितना ही भारी सवाल बना दो तो स्टैंडर्ड बन जाएगा, कितना ही थोड़ा सा घुमा फिरा के कम कर दो तो बेसिक बन जाएगा। तो इसलिए ये मत सोचा करो कि भैया स्टैंडर्ड वाला मैं हूं, भैया मैं तो बेसिक वाला हूं, भैया मैं पढ़ने पे फोकस करो ना मेरी जान। आप अगर तगड़ी चीज की तैयारी करोगे तो आप अपने आप ही सब चीज कर लोगे ना नीचे वाली। तो ये मत सोचा करो standard basic standard basic. Clear है? आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। लो जी अगले सवाल पे आ जाते हैं। अगला लल्लू प्रॉब्लम कहता है, अगला लल्लू प्रॉब्लम कहता है, अगलू लल्ला प्रॉब्लम, अच्छा अपने आप करो भाई, अपने आप करो, अपने आप करो, थोड़ा सा ट्राई मारो, थोड़ा सा ट्राई मारो, थोड़ा सा ट्राई मारो, जल्दी। मस्त बैकग्राउंड वॉइस आ रहा है भाई, फुल पटाखे बज रहे हैं। आप क्वेश्चन करो, एक सेकंड में पानी भर के लाता हूँ ना, मेरी बॉटल में पानी खत्म हो गया, एक सेकंड। आप क्वेश्चन को एक बार लिखो, सॉल्व करने की कोशिश करो। आ गए जी, आ गए, आ गए, आ गए। भैया चार्जिंग पे लगा के फोन मत चलाओ। लो जी हटा लिया, वो चार्जिंग बहुत कम थी यार, तो मैंने सोचा अबे टॉयलेट नहीं, पता नहीं मेरे को, मैं बॉटल भरने जाता हूँ भाई, बॉटल भरी है, देखो देखो, सुसु नहीं गया हूं मैं। भैया आपका घर कहाँ रहता है? मेरा घर कहाँ रहता है? मेरा घर घर पे रहता है। करें करें, आगे बढ़े, आगे बढ़े, इस वाले सवाल को करें, आगे बढ़े, इस वाले सवाल का क्वेश्चन कर, सॉल्यूशन करके देखें। देखो जी, अब बताओ, अब बताओ, ये कुछ अलग है पिछले वाले से, कुछ अलग है। पिछले वाले में इन्होंने तीन हजार रूट थ्री दिया था, यहाँ पे इन्होंने पंद्रह सौ रूट थ्री दे दिया। दो हजार पंद्रह का ये सवाल है, दो हजार चौदह का ये सवाल है। सीबीएसई को एयरप्लेन से और लैडर से इतना ज्यादा प्यार है, कुछ अलग है इसमें। होमवर्क करना ही है, मैं नहीं करवा रहा यहाँ पे, बार बार करवाऊंगा एक तरह का सवाल, कुछ नहीं है, बिल्कुल वही सवाल, बिल्कुल वही सवाल। किलोमीटर पर आवर में निकालना है, किलोमीटर पर आवर में निकालना है। आपका आंसर आएगा मीटर पर सेकंड में, आपका आंसर आएगा मीटर पर सेकंड में। अब मीटर पर सेकंड को आपको किलोमीटर पर आवर में करना है, कैसे करोगे, कैसे करोगे, कैसे करोगे, बताओ कैसे करोगे भाई? एक मीटर में कितने किलोमीटर होते हैं? एक मीटर में कितने किलोमीटर होते हैं? तो ऊपर मैं करूंगा डिवाइड बाय थाउजेंड, तो ऊपर मैं क्या करूंगा, डिवाइड बाय थाउजेंड। भाई मीटर को किलोमीटर में करने के लिए डिवाइड बाय थाउजेंड करूंगा। सेकंड को आवर में करने के लिए क्या करूंगा मैं? सेकंड्स को आवर में करने के लिए सोचो सोचो, एक सेकंड में कितने मिनट, तो वन अपॉन सिक्सटी, और एक मिनट में कितने घंटे, सोचो सोचो सोचो, वन अपॉन सिक्सटी। समझे समझे समझे? आपसे पूछा है किलोमीटर पर आवर पे निकालना है, समझे? सात सौ बीस आंसर आ रहा है, सात सौ बीस आंसर आ रहा है, क्लियर है, क्लियर है? तो भाई एक घंटे में कितने मिनट, साठ मिनट। एक, एक मिनट में कितने सेकंड, साठ सेकंड। तो हमने डिवाइड बाय साठ साठ कर दिया। भाई छोटे से बड़े में जा रहे हैं तो डिवाइड करेंगे ना, छोटे से बड़े में जा रहे हैं, मीटर से किलोमीटर में आ रहे हैं तो डिवाइड बाय थाउजेंड।
सेकंड से आवर में जा रहे हैं तो सेकंड से मिनट पे जाने के लिए डिवाइड बाय सिक्सटी और मिनट से आवर पे जाने के लिए डिवाइड बाय सिक्सटी, तो दो बार डिवाइड बाय सिक्सटी। तो हमें क्या करना है, जो भी आंसर आएगा, जो भी आंसर आएगा उसको ऊपर डिवाइड बाय थाउजेंड कर देना और नीचे डिवाइड बाय एक सौ बीस कर देना, आपका किलोमीटर पर आवर में आ जाएगा आंसर। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? तो इस तरह से हम आंसर करेंगे। है बिल्कुल वही क्वेश्चन, बस इन्होंने बोल दिया एक तो आधा कर दिया और एक ही किलोमीटर पर आवर बोल दिया। तो इसका हमें ध्यान रखना है, इसका हमें ध्यान रखना है, ठीक है, ठीक है। बच्चे कहेंगे पांच बाई अठारह, कुछ कुछ अलग अलग टीचर्स कुछ कुछ बताते हैं। मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया कैसे आपको कन्वर्ट करना होता है, कॉन्सेप्ट बताया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जी। तो एक मूविंग बोट है, बोट नहीं बोट, एक मूविंग बोट है जो कि ऑब्जर्व करी जा रही है फ्रॉम टॉप ऑफ अ डेढ़ सौ metre high cliff, moving away from cliff. ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, कोशिश करो, कोशिश करो इस वालों करने की। एक मिनट है, डायग्राम बनाओ, डायग्राम आप बना लोगे तो फिर हम साथ में मिलकर करेंगे। डायग्राम इज मेन, अगर डायग्राम मैं बना दूंगा तो फिर आप ये आराम से हो जाएगा, बट पॉइंट ये कि अगर आप बनाना सीख जाओ। ध्यान से पढ़ो क्वेश्चन को। बोला गया एक मूविंग बोट है, ठीक है, एक बोट है, एक आप ये बोल सकते हो, बोट को क्या कहते हैं आप, नैया, ये बोलते हैं ना। तो इसको हमने टॉप ऑफ अ डेढ़ सौ मीटर हाई क्लिफ, क्लिफ मतलब एक ऐसे मान लो एक बिल्डिंग के जो कि डेढ़ सौ मीटर हाई बिल्डिंग है, तो उससे हम एक बोट को देख रहे हैं जो कि उससे दूर जा रही है। पहले साठ पे थी, फिर पैंतालीस पे हो गई, पहले साठ डिग्री पे दिख रही थी, फिर पैंतालीस डिग्री पे हो गई दो मिनट में। तो बताओ कितनी बोट, कितनी स्पीड पे जा रही है मीटर पर आवर पे। अरे ड्रिंक ब्रेक पियो जी, पियो, आप पियो ना, अरे ऐसे क्यों सोच रहे हो, मैं भी तो लेता हूँ बीच बीच में। देखो साथ में मनाते हैं, साथ में मनाते हैं। देखो एक डेढ़ सौ मीटर की हाई क्लिफ है, ठीक है, डेढ़ सौ मीटर हाई क्लिफ है, तो ये डेढ़ सौ मीटर की हाई क्लिफ है, ठीक है जी। बोला गया है जो बोट है वो दूर जा रही है इससे, तो पहले मान लो यहां थी पॉइंट ए पे, तो ए से वो दूर चली गई बी पे, यहां से दूर चली गई बी पे, ठीक है। The angle of depression changes from 60 to 45। पहले अगर ये 60 पे दिख रही थी, पहले अगर ये 60 डिग्री पे दिख रही थी, तो बाद में अब ये 45 डिग्री पे दिख रही है एंगल ऑफ डिप्रेशन। दो मिनट में, मतलब यहां से यहां तक इसको जाने में कितना टाइम लगा, दो मिनट लगा, दो मिनट इसको लगा। Find the speed of boat in metre per hour, metre per hour में हमें निकालना है, ठीक है, मीटर पर आवर में निकालना है। अभी हमारा निकलेगा मीटर पर मिनट में, तो उसको मीटर पर आवर में कन्वर्ट कर देंगे, कर देंगे। कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, फिगर बन गया, फिगर बन गया, फिगर बन गया हमारा। हमें क्या निकालना है, स्पीड निकालनी है। तो स्पीड क्या होती है, स्पीड होती है distance upon speed, distance upon time.
टाइम हमें पता है कितना, दो मिनट। डिस्टेंस हमें फाइंड करना है ये डी, तो ये डिस्टेंस डी जो है यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस है डी, ये पता चल जाए तो डिस्टेंस अपॉन टाइम करते ही मैं स्पीड निकाल लूंगा। डिस्टेंस कैसे पता करेंगे, ट्राइंगल ढूंढेंगे। तो पहला ट्राइंगल मेरे को ये दिख रहा है, देखो पहला ट्राइंगल मेरे को ये दिख रहा है, देखो ये ट्राइंगल एक दिख रहा है और एक ये बड़ा वाला ट्राइंगल दिख रहा है। तो इस बड़े वाले ट्राइंगल की इस साइड से इस साइड को हटा दूं तो ये मिल जाएगा। क्या बोला मैंने, क्या बोला मैंने, मैं ये बोल रहा हूं, मैं ये बोल रहा हूं कि अगर ये पॉइंट मान लो ये ए बी है और ये सी डी हो गया, तो मेरे को ए बी चाहिए, तो ए बी क्या होगा, ए बी होगा इस पूरे बड़े में से इसको हटा दूं, मतलब कि डी बी में से डी ए हटा दूं, इस पूरे बड़े में से मैं ये हटा दूं तो ये मिल जाएगा मेरे को, ठीक है, मिल जाएगा। ये पूरा वाला कैसे निकालूंगा मैं, बड़े वाले ट्रायंगल को यूज करूंगा। तो बड़े वाले ट्रायंगल को अगर मैं यूज करूं, देख देखना ध्यान से, in triangle C D B, in triangle in triangle C D B, इस ट्रायंगल में अगर मैं बोलूं, इस बड़े वाले ट्रायंगल में सी डी बी में, सी डी बी में देखो ये साठ, ये जेड बन रहा है तो ये भी साठ, ये यहां से जेड बन रहा है, ये पैंतालीस तो ये भी पैंतालीस। तो C D A, C D A, C D बड़े वाला कर रहा हूं ना मैं, तो पहले सी डी बी ले रहा हूं, सी डी बी। तो सी डी बी इसमें एंगल बी बराबर हमें पैंतालीस दे रखा है, परपेंडिकुलर गिवन है, बेस निकालना है, टेन ले लूंगा तो टेन ऑफ एंगल बी बराबर टेन पैंतालीस होगा। तो टेन ऑफ एंगल बी मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर है डेढ़ सौ अपॉन में बेस कितना है बी डी, वही डी बी या बी डी एक ही बात है। टेन पैंतालीस एक होता है तो डी बी बराबर आ गया डेढ़ सौ, डी बी बराबर आ गया डेढ़ सौ मीटर। तो डी बी हमें क्या पता चल गया यहां से, डेढ़ सौ पता चल गया। डी ए और निकालना है, डी ए ये छोटे वाला, तो इस वाले ट्रायंगल में देखूं अगर मैं, तो in triangle in triangle in triangle छोटे वाला C D A, C D A, इसमें अगर मैं देखूं तो ए हमें सिक्सटी दे रखा है, ए बराबर सिक्सटी डिग्री दे रखा है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस चाहिए हमें, परपेंडिकुलर बेस चाहिए ना, तो परपेंडिकुलर गिवन है, बेस चाहिए, तो टेन ले लूंगा दोनों तरफ, टेन ए बराबर टेन सिक्सटी, तो टेन ए क्या होगा, tan A, tan A perpendicular upon base मतलब डेढ़ सौ अपॉन डी ए, डेढ़ सौ अपॉन डी ए बराबर tan sixty, zero one by root three one root three, तो यहां से आ गया डी ए बराबर डेढ़ सौ बटा रूट थ्री, डेढ़ सौ अपॉन रूट थ्री, तो into root three by root three कर दूं रेशनलाइज के लिए, into root three by root three, तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, तो यहां से आ गया फिफ्टी रूट थ्री, तो डी ए आ गया फिफ्टी रूट थ्री मीटर में, तो डी ए आ गया फिफ्टी रूट थ्री, ये आ गया यहां से। तो यहां से अगर मैं फिफ्टी कॉमन ले लूं तो ये बन जाएगा three minus three minus root three, ये मिल गया मेरे को ए बी। जैसे ही मेरे को ए बी मिल गया ये, तो मैं ए बी ही हमारा क्या है, ए बी ही हमारा डी है, यही हमारा डी है, तो डी आ गया यहां से, तो ये हो गया fifty into three minus root three metre upon में दो मिनट, तो मीटर पर मिनट मेरे को मिल गया, ठीक है, ठीक है। अरे समझे, अरे समझे, एक बार वापस देख लो। बड़े वाले ट्रायंगल में लगाया, बड़े वाले ट्रायंगल में लगाया तो डी भी मिल गया मेरे को डेढ़ सौ। बड़े वाले ट्रायंगल में लगाया टेन थीटा, तो ये हो गया टेन फोर्टी फाइव, जो कि हो गया डेढ़ सौ अपॉन डी बी, तो मेरे को डी बी मिल गया डेढ़ सौ, तो डी बी लिख दिया डेढ़ सौ। छोटे वाले में लगाया तो डी ए मिल गया fifty root three, D A मिल गया फिफ्टी रूट थ्री, छोटे वाले में लगाया मैंने तो tan sixty zero one by root three one root three, और टेन ए हो गया डेढ़ सौ अपॉन में डी ए, तो डी ए मिल गया मेरे को डेढ़ सौ अपॉन रूट थ्री, तो उसको मैंने रेशनलाइज करा तो थ्री फाइव फिफ्टीन होता है, तो फिफ्टी रूट थ्री ये आ गया। मैंने इन दोनों को माइनस करा, माइनस करते ही मेरे को ए बी मिल गया जो मेरे को चाहिए था, मेरे को ये डी डिस्टेंस मिल गई, तो ये आ गया। पर यह है मीटर पर मिनट में, ये क्या है मीटर पर मिनट में। अब मेरे को मीटर को कन्वर्ट करना है किसमें, मीटर पर मिनट को मीटर पर आर में कन्वर्ट करना है। तो ये आर में अगर मेरे को कन्वर्ट करना है तो ये बन जाएगा fifty into three minus root three upon में टू, ये मीटर था, इंटू आर में अगर करना है तो मिनट को आर में करना है तो इंटू वन बाई सिक्सटी करेंगे, इंटू वन बाई सिक्सटी कर देंगे, तो ये टू थ्री जो सिक्स थर्टी और ऊपर जाएगा फिफ्टीन, तो पंद्रह सौ डेढ़ सौ, पंद्रह सौ फाइव थ्री फिफ्टीन, पंद्रह सौ into three minus root three, ये आ गया मीटर पर आर, ये आ गया मीटर पर आर, इतनी स्पीड है इसकी, इतना मीटर पर आर इसकी स्पीड है, पंद्रह सौ three minus root three metre per hour, पंद्रह सौ into three minus root three metre per hour. अरे क्लियर है, अरे क्लियर है, क्लियर है, कुछ नहीं करा मैंने, मैं कहीं पे कुछ ऐसे अलग चीज नहीं कर रहा हूं, बस क्वेश्चन के हिसाब से डायग्राम बनाया, डिस्टेंस अपॉन स्पीड करी, आंसर आ गया, डिस्टेंस अपॉन स्पीड करी, आंसर आ गया, ठीक है। स्लाइड्स कहां से मिलेंगी मेरी जान? स्लाइड्स मिल जाएंगी आपको Telegram Channel पे। क्लियर है? मीटर पर आर में आ गया, तो मीटर को तो कन्वर्ट नहीं करना था, सिर्फ नीचे मिनट को कन्वर्ट करना था। मिनट को आर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, मिनट को आर में कन्वर्ट करने के लिए नीचे मतलब उसी को डिवाइड कर देते हैं सिक्सटी से, तो टू मिनट को आर में करना था तो टू डिवाइड बाय सिक्सटी कर दिया, तो टू डिवाइड बाय सिक्सटी कर दिया, थर्टी हो गया, वो थर्टी ऊपर गया तो फिफ्टीन पंद्रह सौ हो गया। क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है? जल्दी से लिख लो, जल्दी से लिख लो और अगले आंसर पे चलते हैं। जल्दी से लिख लो जिसने नहीं लिखा, और अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
कह रहे भैया दस मिनट का वॉशरूम ब्रेक दे दो। अबे भैया बी फोर्टी फाइव क्यों लिया, सिक्सटी क्यों नहीं? मेरी जान देख जेड कहाँ बन रहा है, देख जेड कहाँ बन रहा है, ये देख, ये ऐसे जेड बन रहा है, तो ये अगर 45 है तो ये भी 45 होगा। जो जेड के अंदर वाले एंगल बनते हैं, ये जो जेड के अंदर वाले एंगल बनते हैं, इनको नीचे दोनों वाले एंगल को बराबर लेते हैं। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? लो जी आगे चलो, एक और लल्लू सवाल आपको दे दिया मैंने, पेडिस्टल वाला। भाई साहब बहुत सवाल होते हैं ये, सीबीएसई को बहुत पसंद है ऐसे सवाल, सीबीएसई को बहुत पसंद है ऐसे सवाल पेडिस्टल वाले। जो केस बेस्ड क्वेश्चंस आपके बनते हैं वो होते तो बिल्कुल इसी तरह के हैं, बस और अच्छे से उसको बहुत बड़ा सा एक्सप्लेन कर देते हैं कि एक आदमी था, वो क्रिकेट खेल रहा था, उसने बॉल फेंक के मारी और ऐसा हुआ वैसा हुआ, बस उसके बाद उसको क्या कर दिया, एक स्टोरी में एक्सप्लेन कर दिया। होता तो ऐसे ही सॉल्व है। आपके जो सीबीएसई का सैंपल पेपर का क्वेश्चन है, मैं यहाँ पे सॉल्व करवा के दिखाऊंगा अभी आपको, एंड में हम उसे सॉल्व करेंगे केस बेस को। निहायत ही आसान सवाल है, बट बस उसको इस तरह से सॉल्व कर दिया, बड़े बड़े क्वेश्चंस बना दिए उसके। होता यही है। भैया आप कौन से सिटी में रहते हो? मैं दिल्ली में। आगे बढ़े जी, आगे बढ़े जी, करें इस वाले को। देखो जी ध्यान से समझना, ये वाला वर्टिकल फ्लैग स्टेप वाला, इस तरह के बहुत सवाल आते हैं। बोला गया एक वर्टिकल पेडेस्टल है। देखो जब भी कुछ ना समझ में आए कि भैया पेडेस्टल क्या होता है, क्या होता है, समझ नहीं आ रहा ना, हमें क्या लेना देना क्या होता है, हमें क्या फर्क पड़ रहा है क्या है, हमें आंसर निकालना है बस। मेरे को नहीं पता क्या होता है फ्लैग स्टेप, पता नहीं क्या होता है ये वर्टिकल फ्लैग स्टेप क्या होता है, पता नहीं पेडेस्टल क्या होता है, मेरे को नहीं पता यार, मेरे को नहीं आती इतनी अंग्रेजी। अंग्रेजी आती तो अंग्रेजी का मास्टर होता ना, मैं मैथ्स को ही पढ़ा रहा होता, तो हमें नहीं आती इतनी अंग्रेजी। हमें क्या है, हमें ये पता चलता है वर्टिकल मतलब सीधा खड़ा हुआ है, बस खत्म। तो यही देखेंगे, एक वर्टिकल पेडेस्टल है जो कि ग्राउंड पे खड़ा है। लो जी ये ग्राउंड था, इस ग्राउंड पे ही खड़ा हुआ है, ये वर्टिकल पेडेस्टल है।
It is surmounted, surmounted मतलब इसके ऊपर एक फ्लैग और लगा रखा है पांच मीटर का। लो जी, इसके ऊपर एक फ्लैग और लगा रखा है इन्होंने, लो ये पांच मीटर का फ्लैग है, ये हमें बोल रखा है, ठीक है। At a point on the ground, the angle of elevation of the bottom and top of the flag are 30 and 60. बोला गया है किसी एक पॉइंट से एक बार ये बॉटम को देखता है, <coughs> क्या बोला गया है, क्या बोला गया है, बोला गया है at a point on the ground the angle of elevation of bottom and top. तो एक बार ये बॉटम को देखता है इसके और एक बार ये इस फ्लैग के टॉप को देखता है। जब ये बॉटम को देखता है तो एंगल ऑफ एलिवेशन आता है थर्टी डिग्री, जब ये टॉप को देखता है तो एंगल ऑफ एलिवेशन आता है सिक्सटी डिग्री। क्या पूछा, हाइट ऑफ पेडेस्टल बता दो, ये हाइट बता दो। तो हमें क्या पता पेडेस्टल क्या होता है, हमारे को समझ में आना चाहिए क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। बाहर में जाए पेडेस्टल क्या होता है, अंग्रेजी के मास्टर को ही है, अंग्रेजी के बच्चे को ही है। तो अब इस तरह से हमें सॉल्व करना है, ये हाइट निकालनी है। कुछ है इस क्वेश्चन में? कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो ये निकालना है। तो मान लो मैं पॉइंट दे देता हूँ, ट्रायंगल ढूंढता हूँ, ट्रायंगल दो दिख रहे हैं, एक ये ट्रायंगल दिख रहा है, एक बड़ा वाला ट्रायंगल दिख रहा है, दोनों में लगाऊंगा मैं ए बी सी डी। तो ये हमें दे रखे हैं, ठीक है, ये हमें दे रखे हैं। अब हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, दोनों ट्रायंगल में TRIGONOMETRY लगाएंगे। कैसे लगाएंगे, देखो जी, इस छोटे वाले ट्रायंगल में अगर हम लगाएं, इस छोटे वाले ट्रायंगल में अगर हम लगाएं, इस छोटे वाले ट्रायंगल में अगर हम लगाएं, तो मान लो ये जो डिस्टेंस है ये डी है, तो हमें बोल रखा है in triangle, in triangle B C D, B C D, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस मतलब टेन, तो जो एंगल डी है, जो एंगल डी है इस केस में, इस छोटे वाले ट्रायंगल में एंगल डी कितना है, थर्टी डिग्री, तो टेन डी, टेन ले लेते हैं दोनों तरफ, टेन डी बराबर टेन थर्टी हो गया, तो परपेंडिकुलर इज एच अपॉन में बेस इज डी बराबर tan thirty one upon root three, तो यहां से आ गया डी बराबर एच रूट थ्री आ गया, यहां से डी की वैल्यू एच रूट थ्री आ गई, आ गई। बड़े वाले ट्रायंगल में लगाएं तो in triangle, in triangle A C D, A C D, इस ट्रायंगल में अगर हम लगाएं तो A C upon C D, मतलब हमें इस केस में डी बराबर सिक्सटी मिल रहा है, तो डी बराबर सिक्सटी मिल रहा है, दोनों तरफ टेन ले लेंगे तो टेन डी बराबर टेन सिक्सटी मिल रहा है। तो टेन डी मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर इस केस में क्या है, एच प्लस फाइव अपॉन में बेस क्या है, बेस तो डी है, tan sixty zero one by root three one root three, D में उठा के यहां से पुट कर देता हूं एच रूट थ्री, तो एच प्लस फाइव अपॉन में डी की जगह ये रख दूं एच रूट थ्री बराबर रूट थ्री, तो यहां से आ गया H plus five equal to H root three into root three, तो h root three into root three हो गया थ्री एच, तो थ्री एच माइनस एच ये हो जाएगा यहाँ टू एच बराबर फाइव, तो एच की वैल्यू आ गई फाइव बाई टू, मतलब कि टू पॉइंट फाइव मीटर। तो ये जो पेडेस्टल था ये ढाई मीटर का था भाई साहब, ये पेडेस्टल जो था ये ढाई मीटर का था भाई साहब। तो हमने क्या करा, एक जगह से हमने डी और एच में इक्वेशन बनाई, दूसरे में उसे यूज कर लिया। तो सिंपल सी चीज है, ट्रायंगल ढूंढो, पूरे chapter का एक सार, पूरे chapter का एक सार, ट्रायंगल ढूंढो, TRIANGLES ढूंढो, पूरे chapter का बस एक सार, ट्रायंगल ढूंढो। जितने ट्रायंगल दिख रहे हैं उन सब में, उन सब में, उन सब में TRIGONOMETRY लगाओ। पूरे chapter का एक सार, ट्रायंगल ढूंढो, TRIGONOMETRY लगाओ। पूरे chapter का एक सार है, ट्रायंगल ढूंढो, TRIGONOMETRY लगाओ। पूरे chapter का एक सार है, ट्रायंगल ढूंढो, TRIGONOMETRY लगाओ। समझ गए? पेडिस्टल मतलब स्टैचू होता है, ठीक है, जो भी होता है, अरे मेरे को क्या लेना देना। भैया आपके डिस्क्रिप्शन में AREAS RELATED TO CIRCLE की स्पेलिंग गलत है। क्या गलत है जी? AREAS RELATED TO CIRCLES पता नहीं क्या लिख रखा है, कर दूँगा यार सही, मेरे को भाई हो जाती है गलती, मेरे को कौन सा मैं अंग्रेजी का मास्टर को यूँ, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है। तो seven point five is the, two point five is the answer, two point five metre. तो ढाई मीटर का क्या है ये, ये पेडेस्टल ढाई मीटर का आ गया। क्लियर है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। हमें बोला गया है, देखो फ्लैग वाला एक और क्वेश्चन 2014 में आया, फ्लैग वाला एक और क्वेश्चन 2015 में आया, और वही फ्लैग वाला क्वेश्चन हमने 2010 में करा। तो सीबीएसई को फ्लैग वाले क्वेश्चन से बहुत प्यार है, तो इसलिए हमें फ्लैग वाले क्वेश्चन जितने अच्छे से समझ में आ सके उतने अच्छे से करने हैं। दोनों क्वेश्चन हम यहाँ पे सॉल्व करके देखेंगे, जिससे कि हमारे दिमाग में कंठस्थ हो जाए कि फ्लैग वाले क्वेश्चन होते कैसे हैं। तो ये एक पहला वाला लल्लू प्रॉब्लम है, एलपी, एलपी, और ये दूसरी वाली लल्लू प्रॉब्लम है। जल्दी जल्दी से पहला अटेम्प्ट करो, पहला करेंगे। जल्दी से पहला वाला अटेम्प्ट करो, पहला वाला ट्राई करेंगे। जल्दी जल्दी से पहला वाला अटेम्प्ट करो, पहला ट्राई करेंगे। जल्दी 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 पहला ट्राई अटेम्प्ट करो। आपको पता है हमारी एक बुक आ रही है, मतलब आप सभी के लिए हम एक बुक निकाल रहे हैं, तो <laughs> उस बुक की एडिटिंग के लिए जो मेरे को मीटिंग करनी है, क्योंकि बुक एक बार छप के आ जाती है तो उसकी जब एडिटिंग होती है तो मतलब जो भी गलतियाँ होती है उसको हमें चेंज करवाना होता है, तो उसके लिए एक मीटिंग करनी है। पिछले एक महीने से वो मीटिंग पेंडिंग है, तो अभी जस्ट उस बंदे का मेरे पास मैसेज आया कि भैया मीटिंग कर लें। मैंने कहा यार अभी रुक जाओ, क्लास चल रही है। तो आपके बोर्ड के जस्ट बाद हम वो बुक लॉन्च करेंगे। सिर्फ आपको बता रहा हूँ, बाहर कहीं मत लीक करना, जो भी कितने बच्चे बैठे हैं उनको बता रहा हूँ, ठीक है। तो बहुत मेहनत करी है, बहुत सारी चीज़ें आपको उसमें सीखने को मिलेंगी और बहुत दिमाग लगा के उस बुक को मैंने लिखा है। आ, मेरे पर्सनल एक्सपीरियंसेस सब मैंने उसमें डाले हैं। तो जैसे ही वो आ जाएगी तो आप सभी को उसके बारे में नोटिफिकेशन मिल जाएगी, ठीक है। एक बच्चा बोल रहा है भैया आज के लिए बहुत है। अब बेटा बहुत नहीं है, तुमने पिछले वाली क्लास में बोला कि भैया बहुत कम क्वेश्चन करवाते हो, बहुत कम क्वेश्चन करवाते हो। आज मैं नहीं छोड़ने वाला तुम्हें, आज मैं सारे क्वेश्चन आपके लिए ना ऐसे चुन चुन के लेके आया हूँ, सब अच्छे से करवाऊंगा। जैकेट कहाँ से खरीदा यार? जैकेट, ये वाला जैकेट, ये जैकेट कहाँ से खरीदा? मैंने ऑनलाइन ही मंगवाया था यार, पर बहुत साल हो गए, तीन चार साल हो गए। आप देखोगे तो आज से दो साल पहले वाली वीडियोस में भी ये वाला जैकेट लगा हुआ है। तो भैया लास्ट क्वेश्चन के लास्ट में थ्री एम का मतलब क्या है? ये एम मतलब है कितने मार्क्स का है? चार मार्क्स का, चार मार्क्स का। एम मतलब मार्क्स है मेरी जान। भैया टाइमिंग चेंज नहीं हो सकती यार। देखो मेरे को दिगराज सर जो ले रहे हैं लाइव, वो ले रहे हैं सात बजे से, तो सात बजे से अगर वो आठ बजे तक ले रहे हैं, साढ़े आठ बजे तक ले रहे हैं, तो करीब आधे घंटे का आपको गैप मिलना चाहिए ना अगर आप वहाँ पे भी क्लास अटेंड कर रहे हो तो। तो इसलिए मैंने ये सोच के नौ बजे रखा था। और क्या है ना, रात को मैथ्स, मैथ्स एक ऐसी चीज़ है जिसमें थ्योरी नहीं होती, जिसमें हमें प्रैक्टिस करनी होती है। अब मैं अगर दिन में ले लूँ क्लास तो ये दिन में ये होता है हमारे पास टाइम कम है, टाइम कम है। रात में हमारे पास बहुत टाइम है। रात में हमारे दिमाग में इस तरह से बैठा होता है कि क्या होगा, बारह बजे तक चली जाएगी, साढ़े ग्यारह बजे तक चली जाएगी। पर वहीं अगर मैं दिन में क्लास लूँ पाँच बजे तो छः साढ़े छः बजते दिमाग में घंटे बनने लग जाती है, अरे यार लेट हो जाएगा, लेट हो जाएगा। दिन में हमें ऐसा नहीं होता फील, वो रात में हमें ऐसा फील नहीं होता, तो इसलिए मैं रात में रखता हूँ मैथ्स की क्लास। भैया किसके बारे में बुक है यार? देखो जब एक बच्चा टेंथ से इलेवेंथ में जाता है तो इलेवेंथ ट्वेल्थ एक ऐसी चीज़ होती है जिसमें ना मतलब दिमाग, मैं आपको अपनी पर्सनल चीज़ बताऊं, मैं जब दसवीं से दसवीं में मैंने टेन सी जी पी स्कोर करे थे, इलेवेंथ एक ऐसा माहौल है जिसमें कोप अप करना इतना मुश्किल हो जाता है एक टॉपर के लिए भी कि क्या हो रहा है, हो क्या रहा है यार, समझ ही नहीं आ रहा। वही सारे एक्सपीरियंसेस मैंने उसमें डाले हैं जिससे कि आ, मतलब एक ऐसी बुक, एक ऐसी गाइड, एक ऐसी हैंड बुक जिसमें अगर आपको ज़िंदगी में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है स्टूडेंट लाइफ में तो आपका वो सॉल्यूशन, वो आंसर उस बुक में लिखा होगा। उस तरह से मैंने रखा है। कोई भी प्रॉब्लम आपको आती है उसमें सारे आपके आंसर लिखे होंगे। इस तरह से सोच के मैंने बनाई है, ठीक है।
क्लियर है? क्लियर है? आगे बढ़े, आगे बढ़े। बोला गया angle of elevation of top of tower at a distance of 120 metre from a point A on the ground. तो बोला गया है, तो बोला गया है एक टावर है, एक टावर है, बोला गया है एक टावर है, तो angle of elevation of top of tower at a distance of 120 metre, तो यहाँ 120 मीटर से, यहाँ 120 मीटर से इस टॉप ऑफ द टावर को देख रहे हैं, तो एंगल ऑफ एलिवेशन आ रहा है 45 degree. If angle of elevation of top of a flag staff fix that top of the tower, इसके भी ऊपर एक फ्लैग लगा रखा है इन्होंने, तो इसके टॉप को अगर ये देख रहे हैं तो एंगल ऑफ एलिवेशन आ रहा है 60 डिग्री, तो ये एंगल आ रहा है elevation 60 degree. Find the height of the flag staff, ये हमें हाइट निकालनी है एच। कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे? इजी पीजी है भाई, कुछ नहीं, ट्राइंगल ढूंढेंगे तो एक एक ट्राइंगल ये ए, इनको नामकरण कर देते हैं इन पॉइंट्स का, ए बी सी डी हो गया। तो दो ट्राइंगल मेरे को दिख रहे हैं, एक तो मेरे को ये बड़े वाला दिख रहा है, एक मेरे को ये छोटे वाला दिख रहा है। तो, तो नीचे वाले छोटे वाले ट्राइंगल में अगर हम जाएं, छोटे वाले ट्राइंगल में अगर हम जाएं, छोटे वाले ट्राइंगल में अगर हम जाएं, तो छोटे वाले ट्राइंगल में इस बीसी को अगर हम निकाल पाएंगे तो in triangle, in triangle B D C, B D C छोटे वाले ट्राइंगल में अगर हम जाएं तो देखो एंगल डी इस केस में है अपने पास 45 डिग्री, 45 डिग्री है। छोटे वाले ट्राइंगल के लिए एंगल डी कितना है 45, B D C, B D C इस वाले एंगल को हम बोलते हैं। तो ये अगर आपको खाली डी नहीं लिखना, कंफ्यूजन हो रही है तो पूरा अच्छे से लिख सकते हो, एंगल बी डी सी ये कितना है 45 डिग्री है, ठीक है। तो बी डी सी ये 45 डिग्री है, perpendicular upon base, B C पता चल जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो tan of angle B D C, तो tan of angle B D C बराबर हो जाएगा टेन पैंतालीस, दोनों तरफ टेन ले लिया मैंने, तो टेन फोर्टी फाइव हो गया वन, टेन एंगल बी डी सी हो गया बी सी अपॉन एक सौ बीस, परपेंडिकुलर अपॉन में एक सौ बीस, तो यहाँ से मेरे को बी सी की वैल्यू मिल गई 120 मीटर, यहाँ से मेरे को बी सी की वैल्यू मिल गई 120 मीटर। ये बी सी जो है, ये जो बी सी है 120 मीटर मिल गया। अब बड़े वाले ट्रायंगल में आ जाएं तो in triangle, in triangle A D C, A D C अगर ट्रायंगल में जाएं तो एंगल ए डी सी जो है ये हमें दे रखा है कितना 60 डिग्री इस केस में। बड़े वाले ट्रायंगल में एंगल कितना है 60 डिग्री, तो एंगल अगर 60 डिग्री दे रखा है तो इस केस में अगर हम बोलें तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस करें तो h प्लस 120 अपॉन में बेस में 120 बराबर tan sixty, tan sixty zero one by root three one root three, दोनों तरफ टेन लेना था पहले, तो tan of angle ADC बराबर टेन सिक्सटी, तो एडीसी जो है टेन है एडीसी, तो परपेंडिकुलर है h प्लस 120 अपॉन में 120, तो h प्लस 120 अपॉन में 120 बराबर tan sixty zero one by root three one root three, तो यहां से हो गया h प्लस 120 इक्वल टू एक सौ बीस रूट थ्री, तो यहाँ से 120 उस तरफ जाएगा, ये उस तरफ जाएगा, तो ये बन जाएगा 120 रूट थ्री माइनस एक सौ बीस। एक सौ बीस कॉमन ले लेंगे तो बन जाएगा एक सौ बीस into root three minus one. इतना मीटर जो है ये हाइट है किसकी, फ्लैग स्टेफ की। इतना मीटर जो है ये हाइट है अपनी किसकी, फ्लैग स्टेफ की। यही हाइट फाइंड करनी, क्या हो रहा है ये साइड हो जा भाई। हाँ, एक सौ, एक सौ बीस into root three minus one, एक सौ बीस into root three minus one. Clear है, क्लियर है, क्लियर है? पहले वाला क्लियर है, पहले वाला क्वेश्चन क्लियर है, ठीक है। फ्लैग स्टेप वाला सेम वैसा ही क्वेश्चन था, इसमें हमें ये दे दिया था। पिछले वाले क्वेश्चन में क्या करा था इन्होंने, पिछले वाले क्वेश्चन में हमें ये दे रखा था तो ये डी निकाला। इस वाले क्वेश्चन में हमें डी दे रखा था, ये एच निकालने के लिए बोल दिया। दोनों ट्राइंगल में बस TRIGONOMETRY लगानी है, ट्राइंगल पकड़ो TRIGONOMETRY लगाओ, कुछ नहीं करना है, ट्राइंगल पकड़ो TRIGONOMETRY लगाओ। नीचे वाला सवाल करें, नीचे वाला सवाल करें, इसका कॉपी बना लूं मैं इस पेज का। लो, ट्राइंगल पकड़ो TRIGONOMETRY लगाओ, सिंपल केस है। ट्राइंगल पकड़ो TRIGONOMETRY लगाओ। नीचे वाला करें, नीचे वाला क्या बोलता है, point P on the ground, angle of elevation of top of the tower is 30। ठीक है जी, तो टॉप ऑफ द टावर में पॉइंट पी से एंगल ऑफ एलिवेशन है 30। फ्लैग स्टेफ का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो है 60। बिल्कुल वैसे ही हो गया सवाल ये तो, उसमें 45 था, यहाँ पे 60 है। ठीक है, if the length of the flag staff is 5, यहाँ पे ये 5 दे रखा है हमें, 5 मीटर, तो बताओ हाइट ऑफ टावर क्या है। ये हाइट ऑफ टावर हमें पता करनी है, बताओ जी कैसे करेंगे, कैसे करेंगे। हो गया, हो गया, समझ गया, बिल्कुल पिछले जैसा सवाल है, बिल्कुल ये वाला सवाल है, बिल्कुल ऐसा ही सवाल है, बिल्कुल ऐसा ही सवाल है। इसमें ये हाइट पूछा है, इसमें भी बिल्कुल यही है। डी लेंगे इस वाले को, इसको डी लेंगे, सॉल्व करेंगे। क्या ये कर लोगे, क्या ये कर लोगे, क्या ये कर लोगे? आगे बढ़े। बुक कब लॉन्च होगी? आपके बोर्ड्स के बाद यार, अभी आपके पास टाइम है क्या बुक पढ़ने का? जब आपके बोर्ड्स खत्म हो जाएंगे, आपके पास फुर्सत होगी, जब आप इलेवेंथ में आओगे तब उस चीज को आप पढ़ोगे और इलेवेंथ को अच्छे से शुरू कर पाओगे, इसलिए जब उस समय बुक लॉन्च होगी। ठीक है, ये वाला कर लोगे, ये वाला कर लोगे, ये वाला कर लोगे? क्लियर है, क्लियर है? भैया शादी कब करोगे? जब आप दिलवा दोगे। मजाक कर रहा हूं भाई, पढ़ाई कर लो, पढ़ाई कर लो, पढ़ाई हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा। 2.5 आ रहा है सबका, 2.5 आ रहा है, 2.5 होगा फिर आंसर, 2.5 होगा आंसर। ठीक है, तो फ्लैग स्टेप वाले क्वेश्चंस आपको क्लियर हो गए। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं।
हाँ ये है एक और लल्लू प्रॉब्लम, इसको करने की कोशिश करते हैं। सीबीएसई 2018 चार मार्क्स में। हाँ, टॉप ऑफ द हिल और फुट ऑफ द हिल, इस वाले, ये वाले भी बहुत सारे सवाल आते हैं। टॉप ऑफ द हिल और, अ, फुट ऑफ द हिल, इस तरह की भी बहुत सवाल आ रहे होते हैं। तो बोला गया है the angle of elevation of top of a hill at the foot of the tower is 60 degree and angle of depression from top of the tower to foot of the hill is 30 degree. ठीक है, तो एक हिल है और एक टावर है। ठीक है, तो देखो एक हिल है, हिल मतलब आप मान लो पहाड़ी है, तो ये पहाड़ी है और ये हमारा टावर है। ठीक है, the angle of elevation of top of the hill at the foot of tower, तो टावर के फुट से, टावर के फुट से हिल के टॉप को देखा तो 60 डिग्री पे दिखा। पहली लाइन पे ये बोला है angle of depression from top of the tower, top of the tower to foot of the hill, top of the tower to foot of the hill, ये जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है ये हमें 30 डिग्री दे रखा है। तो अगर ये 30 है तो ये 30 होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो ये जेड बन रहा है, तो ये अगर 30 है तो ये 30 होगा। If tower is 50 metre high, tower की लेंथ हमें 50 मीटर दे रखी है भाई साहब। Find the height of hill, ये हाइट ऑफ हिल निकालनी है हमें, ये हाइट ऑफ द हिल निकालनी है, ये हाइट, ये हाइट ऑफ द हिल निकालनी है। करो करो करो, जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी जल्दी, दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ। बहुत इजी पीजी है, बहुत इजी पीजी सवाल है, बहुत ही इजी पीजी सवाल है, मतलब निहायत ही आसान है। बीच का डिस्टेंस एक से निकलेगा दूसरे में यूज होगा, बीच का डिस्टेंस एक से निकलेगा दूसरे में यूज होगा। जल्दी भैया, क्या खाया? अभी नहीं खाया भाई, अभी क्लास के बाद खाऊंगा।
अरे क्लियर है, क्लियर है? कैसे करोगे, कैसे करोगे? देखो ट्रायंगल ढूंढूँगा मैं तो, मैं तो ट्रायंगल ढूंढूँगा। एक ट्रायंगल मेरे को ये छोटा सा दिख रहा है, एक मेरे को ये वाला दिख रहा है, तो मैं नाम दे देता हूँ, मान लो इसको ए दे दिया, इसको मैंने बी दे दिया, इस पॉइंट को मैंने सी दे दिया, इसको मैंने डी दे दिया। तो अगर मैं छोटे वाले ट्रायंगल पे जाऊँ, इसमें जाऊँ बी सी डी में, in triangle B C D, in triangle B C D, छोटे वाले ट्रायंगल पे जाऊँ तो बी सी डी में ये एंगल बी बराबर थर्टी दे रखा है मेरे को, बी बराबर थर्टी दे रखा है मेरे को। परपेंडिकुलर पता है, ये डी निकाल लेता हूँ दोनों के बीच का डिस्टेंस, इसको स्मॉल डी बोल देता हूँ। तो ये डिस्टेंस अगर मेरे को निकल गया, छोटे वाले से अगर ये डिस्टेंस डी निकाल लिया तो बड़े में ये यूज करूँगा और एच निकाल लूँगा। दिमाग कैसे चल रहा है कि छोटे वाले में से यूज करके डी निकाल लूँगा और वही डी बड़े वाले में यूज कर लूँगा क्योंकि दोनों में कॉमन है। तो इसमें क्या करूँगा मैं, परपेंडिकुलर पता है बेस से निकालना है, तो टेन ले लूँगा, टेन ऑफ एंगल बी बराबर टेन ऑफ थर्टी। तो टेन ऑफ बी मतलब, टेन ऑफ बी मतलब, टेन ऑफ बी मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस, मतलब पचास अपॉन में स्मॉल डी बराबर टेन थर्टी क्या होगा, वन बाय रूट थ्री। तो डी बराबर आ गया फिफ्टी रूट थ्री, डी तो आ गया फिफ्टी रूट थ्री मीटर। अब बड़े वाला ट्रायंगल ले लेता हूं, इन ट्रायंगल बड़ा वाला A D B, A D B, इस ट्रायंगल को अगर मैं ले लूँ तो अब मेरे को डी पता चल गया फिफ्टी रूट थ्री, डी पता चल गया। तो बड़े वाले ट्रायंगल में मेरे को बेस पता है, हाइपोटेन्यूज परपेंडिकुलर निकालना है, बेस पता है परपेंडिकुलर निकालना है, टेन ले लूँगा वापस से। तो यहाँ पे डी बराबर सिक्सटी था मेरे पास, बड़े वाले ट्रायंगल में ये डी सिक्सटी है, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस मतलब टेन डी, दोनों तरफ टेन ले लिया, टेन डी बराबर टेन सिक्सटी कर दिया मैंने। तो टेन डी मतलब एच अपॉन में स्मॉल डी, तो एच अपॉन में fifty root three, tan sixty zero one by root three one root three, तो एच बराबर आ गया fifty root three into root three, तो root three into root three मतलब थ्री, तो और fifty into three is fifteen, तो डेढ़ सौ मीटर। तो हिल की हाइट कितनी है, डेढ़ सौ मीटर। हिल की हाइट कितनी है, डेढ़ सौ मीटर। हिल की हाइट कितनी है, डेढ़ सौ मीटर। भैया बुक की क्या प्राइस होगी? यार अभी मेरे को भी डिसाइडेड नहीं है, मैंने प्रिंटिंग वालों को भेज रखी है और मैंने उनको बोला यार जो भी प्राइस हमारा प्रिंट में जो कॉस्ट होगी बस उतने की कॉस्ट लगा देना, मेरे को कमाना कोई है यार बुक से, मेरा है कि बस आपको आप तक पहुँच जाए, आप समझ जाओ। मैंने उनको बोल रखा है जितना भी प्रिंटिंग में कवर ववर में पैसा लगेगा वही एमआरपी रख देना, और उस पर भी कुछ ऑफ ऑफ हो पाए, अगर आप बड़ी क्वांटिटी करते हैं तो कम में कर देना थोड़ी सी प्रिंट, तो और कम हो पाए तो और कम कर देना भाई साहब कॉस्ट, बच्चे को सस्ते में मिल जाए।
मेरे को कोई प्रॉफिट को ले जाना है उससे। अरे समझ गए, अरे समझ गए, आगे बढ़े। आ गया, आ गया, क्लियर है। डेढ़ सौ आ गया, डेढ़ सौ आ गया, तो मतलब डेढ़ सौ मीटर की है हिट है। तो इस तरह के आपको सवाल होंगे। आ, आपको बस मेन चीज है कि आपको लैंग्वेज समझनी है। इसमें यह था, पहले में था कि फुट से टॉप पे देख रहा है, दूसरे में लिखा था कि टॉप ऑफ टावर से फुट फुट को देख रहा है। तो ये हमें क्लियर होना चाहिए। कई बार हम डायग्राम अगर बिना देखे, डायग्राम आपको नहीं देगा, बहुत कम केसेस होंगे कि आपको डायग्राम बना के वो देंगे, तो आपको डायग्राम बनाने सीखने हैं। तो मैंने अभी तक कितने क्वेश्चंस करवा दिए, उन सब में डायग्राम आपके सामने बनाए, तो आप जितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे उतने ज्यादा आपको समझ में आएगा डायग्राम कैसे करने हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्लाउड वाला क्वेश्चन आ गया जी, most famous question, most famous question, most famous question, बहुत फेमस क्वेश्चन है आपके सीबीएसई के लिए। करिए करिए, मैं आपको दिमाग लगाना सिखाता हूं कि कैसे आपको आ, फिगर बनाना है। फिगर इसका इंपॉर्टेंट है। The angle of elevation of a cloud from a point 60 metre above the surface of water. तो हमें एक ये सरफेस ऑफ वाटर है, ठीक है, ये हमारा सरफेस ऑफ वाटर है, ये हमारा सरफेस ऑफ वाटर है। इसके 60 मीटर ऊपर, इसके 60 मीटर ऊपर जाके कोई बंदा जो है वो क्लाउड को देख रहा है। तो ये क्लाउड है हमारा, इस क्लाउड को देख रहा है। The angle of elevation of a cloud from 60 metre above the surface of water, तो 60 मीटर ऊपर कोई खड़ा हुआ है, वो क्लाउड को देख रहा है, तो वो 30 डिग्री पे देख रहा है, यहां से, यहां से 30 डिग्री पे देख रहा है, ठीक है। And the angle of depression of its shadow, shadow मतलब क्या होता है? शेडो मतलब कि लेक से जितनी ऊपर क्लाउड होगा उतनी ही नीचे शेडो होगी। तो मतलब यहां से यहां तक अगर जो डिस्टेंस है वो डी है, तो उतनी ही नीचे डिस्टेंस पे डी पे इसकी शेडो दिखेगी हमें, इसकी शेडो दिखेगी हमें, ठीक है। उस शेडो को देखने के लिए डिप्रेशन एंगल हमें दिख रहा है 60 डिग्री है, ये डिप्रेशन 60 दिख रहा है। Find the height of the cloud from surface of water, ये डी जो है ये हमें फाइंड करना है कि कितनी ऊपर जो है ये क्लाउड है, कितनी ऊपर ये क्लाउड है। तो TRIANGLES ढूंढो कैसे बनेंगे भाई। देखो इसको मैं इस जो, ये जो ये जो हमारा लाइन बन रही थी हॉरिजॉन्टल वाली, इसको ऊपर गए तो एक ये ट्राइंगल बन रहा है, एक नीचे वाला ट्राइंगल बन रहा है, दोनों का यूज करो। ये अगर 60 है तो ये भी 60 होगा, यहां से यहां तक का ये 60 होगा, ठीक है, ये 60 होगा। तो अगर मैं ऊपर वाले नाम दे देता हूं TRIANGLES के, ए इस पॉइंट को दे दिया, बी इस पॉइंट को दे दिया, सी इस पॉइंट को दे दिया, है ना, और कैपिटल डी इस पॉइंट को दे दिया मैंने नाम, कैपिटल डी इस पॉइंट का नाम, कैपिटल डी इस पॉइंट का नाम दे दिया। तो देखो एक ये ट्राइंगल दिख रहा है मेरे को, इस ट्राइंगल के लिए, इस ट्राइंगल के लिए, इस ट्राइंगल के लिए अगर मैं इसको बोल दूं, इस डिस्टेंस को बोल दूं मैं एक्स, इस डिस्टेंस को बोल दूं मैं एक्स, तो इस ट्राइंगल के लिए ये जो है ये है डी माइनस सिक्सटी, और ये एक्स। और बड़े वाले ट्रायंगल के लिए जो परपेंडिकुलर है वो है डी प्लस सिक्सटी टोटल और ये एक्स। तो बस दो इक्वेशन दो वेरिएबल बनेंगी, दो इक्वेशन दो वेरिएबल बनेंगी। समझे? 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 बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डायग्राम समझ में आना चाहिए भाई। डायग्राम में क्या है, रिफ्लेक्शन क्या होती है, रिफ्लेक्शन के लॉज आपने पढ़े होंगे ना साइंस में कि भाई जितनी ऊपर है उतनी नीचे इमेज होगी, तो अगर डी डिस्टेंस पे ऑब्जेक्ट है तो डी डिस्टेंस पे इमेज होगी, बस यही हमें दिमाग लगाना था। तो देखो अगर मैं ट्रायंगल, दो ट्रायंगल लेता हूं, पहले छोटे वाले में आता हूं, इन ट्रायंगल छोटे वाला A B D, A B D छोटे वाले ट्रायंगल में जाऊं तो जो बी है, एंगल ए बी डी जो है, एंगल ए बी डी जो है वो हमें दे रखा है थर्टी डिग्री। परपेंडिकुलर और बेस यूज करना है तो टेन यूज करूंगा, tan of angle A B D बराबर टेन थर्टी हो जाएगा। तो tan of angle A B D, tan क्या होगा, D minus sixty perpendicular upon में बेस क्या है x, tan thirty one upon root three. तो यहां से आ गया एक्स की वैल्यू आ गई root three into D minus sixty, ये एक्स की वैल्यू पता चल गई, पहली इक्वेशन बन गई। अब बड़ी वाला ट्रायंगल ले लेते हैं, तो in triangle, in triangle D B C, D B C, इस ट्रायंगल में अगर हम जाएं तो एंगल डी बी सी जो है ये हमें दे रखा है सिक्सटी डिग्री, परपेंडिकुलर ये सिक्सटी डिग्री है, इस सिक्सटी डिग्री के लिए ये परपेंडिकुलर है और ये बेस है, तो टेन ले लेंगे वापस से, टेन तो मतलब मैक्सिमम जगह आपका टेन यूज होगा, सीबीएसई को टेन से बहुत प्यार है, इक्वल टू टेन सिक्सटी। तो टेन ऑफ एंगल डीबीसी मतलब परपेंडिकुलर, मतलब डी प्लस सिक्सटी अपॉन में बेस क्या है एक्स ही है इसमें भी, तो x equal to tan sixty one upon root three one root three. X की वैल्यू उठ के यहाँ पुट कर देंगे तो डी प्लस सिक्सटी अपॉन में एक्स ये पुट कर देते हैं root three into D minus sixty equal to root three, ये बन गया। कैलकुलेशन है बस, अब तो, अब तो कैलकुलेशन है बस। तो ये इधर मल्टीप्लाई होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो बन जाएगा D plus sixty equal to root three into root three three into D minus sixty, ये बन गया, इंटू डी माइनस सिक्सटी ये बन गया। तो D plus sixty equal to three D minus six three eighteen, एक सौ अस्सी। तो यहाँ से बन जाएगा three D minus D, D इधर ले गए, इक्वल टू एक सौ अस्सी प्लस साठ, एक सौ अस्सी प्लस साठ, six three eighteen, six four twenty four, तो two forty equal to two D. तो यहाँ से डी की वैल्यू आ गई एक सौ बीस मीटर। तो ये जो टावर, ये जो क्लाउड था ये कितना ऊपर था, एक सौ बीस ऊपर था। ये जो ये जो क्लाउड था ये 120 मीटर ऊपर था। तो आपने क्या करा, पूरा सारा का सारा चैप्टर इस तरह से हो रहा है। ट्रायंगल दिखे, ट्रायंगल में लगा दो। भाई हमें बच्चे सोचते हैं भैया यार आ, बेस तो हमें दे ही नहीं रखा तो हम क्या यूज करें, अरे एक्स लिख दो ना, उस एक्स की वैल्यू उठा के दूसरे में पुट कर देना, सिंपल। एक्स मान लो, एक्स कुछ नहीं पता तो एक्स मान लो भाई, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, पर बेस भी नहीं दे रखा भैया तो एक्स मान लिया ना, उस एक्स को यूज कर लिया अगले में, आंसर निकल गया। तो पहले वाले ट्रायंगल में लगाया, छोटे वाले में, छोटे वाले में मैंने लगाया परपेंडिकुलर अपॉन बेस तो एक्स की वैल्यू निकली। बड़े वाले ट्रायंगल में मैंने लगाया परपेंडिकुलर अपॉन बेस तो वही एक्स की वैल्यू आ रही थी, उसको पुट करा, डी को कैलकुलेट करके 120 आ गया। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? शुरुआत करी थी हमने दस हजार बच्चों से, दस हजार से करी थी, कितने वैसे ग्यारह हजार दस हजार बच्चों से, बच्चे रह गए साढ़े छह हजार। और जैसे जैसे टाइम बढ़ता है बच्चे कम होते रहते हैं, सबसे नहीं झेला जाता है। आप ये मानो, अपने आप को प्राउड फील करा करो कि आप एंड तक रुक रहे हो, आप चौदह दिन तक रुकोगे, आप अपने आप को प्राउड फील करा करो, सबसे नहीं झेला जाता। तो इसलिए ये मत सोचा करो कब छुट्टी हो रही है, ये सोचो कि भाई आधी जनता चली गई, बारह हजार बच्चे थे शुरू में, ग्यारह बारह हजार, तो आधे रह गए, आधी जनता चली गई, एंड तक इसकी भी आधी रहेगी, और चौदह दिन के बाद तक बिल्कुल समाप्त होंगे बच्चे। पर जो बच्चे बचेंगे, आप में से जो भी बच्चे बचेंगे वो फोड़ के आएंगे नंबर, ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं, गारंटी के साथ। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? तो कुछ नहीं करा हमने, दो ट्रायंगल उठाए, दोनों ट्रायंगल में TRIGONOMETRY लगाई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तीन क्वेश्चन और है आपके पास, तीन क्वेश्चन और है। बहुत आसान सवाल है, बहुत आसान सवाल है, ऐसे हमने बहुत सारे कर लिए, बहुत आसान सवाल है, ऐसे हमने बहुत सारे कर लिए। फिर से एक्सप्लेन कर दूं? बिल्कुल कर देता हूं मेरी जान। देख देख, यहां पे एक बंदा खड़ा था, उसने देखा क्लाउड जो है वो थर्टी डिग्री पे दिख रहा है और क्लाउड की रिफ्लेक्शन जो है वो सिक्सटी डिग्री पे दिख रही है, ठीक है, ठीक है। तो अगर क्लाउड इस, ये जो है लेक है, ये लेक मान लो, लेक का सरफेस होता है पानी, तो पानी से, पानी एक तरह से आप ये मान सकते हो प्लेन मिरर की तरह काम करता है। तो प्लेन मिरर से डी अगर डिस्टेंस पे ऑब्जेक्ट है तो डी डिस्टेंस पे उसकी इमेज होगी, ठीक है। तो हमने मान लिया ये डिस्टेंस डी है, डिस्टेंस डी है। अब इस ट्रायंगल में हमने देखा तो हमने लगाया टेन थर्टी बराबर परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो टेन, टेन थर्टी बराबर परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो एक्स बराबर आ गया root three into D minus sixty. फिर हमने इस वाले ट्रायंगल को उठाया, इस ट्रायंगल में हमने टेन सिक्सटी, टेन सिक्सटी बराबर परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर हो गया डी प्लस सिक्सटी, ये है ना परपेंडिकुलर डी प्लस सिक्सटी, तो डी प्लस सिक्सटी अपॉन में बेस, तो D plus sixty upon base equal to tan sixty, तो टेन सिक्सटी होता है रूट थ्री, तो बस यहाँ पे एक्स की वैल्यू यहाँ से उठा के पुट कर दी, पुट करी, डी की वैल्यू आ गई 120। डी हमें निकालना था कि भाई कितनी ऊपर है यहाँ से, बस यही पूछा find the height of the cloud from surface, तो वो डी था। क्लियर है? क्लियर है? अरे क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। ये वाला सवाल करो, बहुत आसान है, बहुत आसान है, ये वाला सवाल करो। हो गया, हो गया, हो गया। देखो बोला गया है angle of elevation and depression of top and bottom of a tower from a building. तो एक बिल्डिंग है, ठीक है, एक टावर है और एक बिल्डिंग है। तो angle of elevation of depression and top of, angle of elevation depression of top and bottom of the tower from top of a building. तो इस बिल्डिंग के टॉप से जो एंगल ऑफ एलिवेशन है भाई रिस्पेक्टिवली, मतलब क्या होता है कि एलिवेशन जो होगा वो पहले वाला पहले के बराबर होगा और डिप्रेशन सेकंड में लिखा है तो सेकंड 60 होगा। तो angle of elevation is 30 और एंगल ऑफ डिप्रेशन इज 60, ये एंगल ऑफ डिप्रेशन इज 60, ये 60 दे रखा है, ठीक है। तो angle of elevation and, uh, depression of top and bottom of a tower from a building, तो बिल्डिंग की हमें हाइट दे रखी है 60 मीटर की बिल्डिंग है। Are this, find the difference between the height of building and the tower. तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस हमें निकालना है कि इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है एंड डिस्टेंस बिटवीन देम। तो मान लो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस ये डी है, ये हमें निकालना है, और इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस ऑफ हाइट है ये अगर 60 है तो ये 60 है, भाई ये साठ तो ये भी साठ, तो डिफरेंस कितना है, ये डिफरेंस है, ये हाइट हमें और निकालनी है। तो एक तो ये डिफरेंस होगा कि भाई ये साठ है, ये साठ है, डिफरेंस कितना होगा, ये डिफरेंस है, और दोनों के बीच का डिस्टेंस ये डी निकालना है। बहुत आसान है, ऐसे सवाल तो हमने सौ कर लिया अभी तक। तो मान लो ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है और ये पॉइंट ई है। तो छोटे वाले ट्रायंगल को उठा ले, अगर ये डी है, यहाँ से यहाँ तक स्मॉल डी है, तो यहाँ से यहाँ तक भी ये स्मॉल डी होगा। तो छोटे वाले ट्रायंगल को, ऊपर वाले ट्रायंगल को उठा ले, तो in triangle, in triangle A C D, A E D, तो ए ई डी में हम देखें तो एंगल ए डी ई जो है ये हमें थर्टी डिग्री दे रखा है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, टेन ले लेंगे दोनों साइड वापस से, tan of angle A D E बराबर टेन थर्टी हो गया। तो tan of angle A D मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस, मतलब एच अपॉन में डी बराबर आ गया tan thirty, one upon root three. तो यहां से आ गया डी बराबर एच रूट थ्री, डी बराबर एच रूट थ्री आ गया पहला। दूसरे ट्राइंगल को ले नीचे वाले को, तो in triangle, in triangle B E D, B E D, B E D में ले, बी ई डी अगर हम ले तो एंगल बी डी ई जो है वो हमें साठ दे रखा है, यहाँ पे ये एंगल साठ दे रखा है, तो इसके लिए परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो tan of angle B D E बराबर टेन सिक्सटी है, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस मतलब साठ अपॉन डी, साठ अपॉन में डी बराबर tan sixty, one upon root three, one root three. तो यहां से आ गया, यहाँ पे डी बराबर एच रूट थ्री रख दें, डी की जगह एच रूट थ्री रख दें, तो सिक्सटी अपॉन में एच रूट थ्री बराबर रूट थ्री, तो यहाँ से बन गया सिक्सटी बराबर H root three into root three, जब ऊपर जाएगा मल्टीप्लाई होगा तो थ्री एच बन गया, तो यहाँ से एच बराबर आ गया थ्री टू जा सिक्स ट्वेंटी, तो एच बराबर ट्वेंटी मीटर आ गया। तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस ऑफ हाइट है वो ट्वेंटी मीटर है, और डिस्टेंस बिटवीन देम जो है भाई एच बराबर ट्वेंटी आ गया, यहाँ पुट कर दूं मैं, तो यहाँ पुट कर दिया तो ट्वेंटी रूट थ्री हो गया। ये दोनों के बीच का डिस्टेंस है डी, तो डी और एच आ गया अपना बीस और बीस रूट थ्री, ठीक है। तो दोनों के बीच का डिफरेंस कितना आ गया ट्वेंटी रूट थ्री, और दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, दोनों के बीच का डिस्टेंस ट्वेंटी रूट थ्री, दोनों के बीच के हाइट का डिस्टेंस बीस है। अरे समझ गए, समझ गए, समझ गए, समझ गए मेरे प्यारो, समझ गए कैसे कर रहे हैं हम? बिल्कुल उसी तरह का सवाल है, बिल्कुल उसी तरह का सवाल है। जितने ट्रायंगल दिख रहे हैं उन ट्रायंगल में हमें TRIGONOMETRY लगानी है। ऊपर वाले में लगाया तो एच और डी में रिलेशन मिला, नीचे वाले में लगाया तो इस तरह से बन रहा था, तो मैंने डी की जगह एच रख दिया तो एच की वैल्यू मिल गई, और उसी एच की वैल्यू मिलते ही मैंने डी निकाल लिया। क्लियर है?
फिगर नहीं बन रहे मेरी जान, फिगर बनाने के लिए आप जितने क्वेश्चंस खुद से करोगे, देखो मैं बताता हूं आपको, यहां पे आप ज्ञान को ले रहे हो, ये वीडियो आप देख रहे हो, इस वीडियो से आप ज्ञान को ले रहे हो। अब जब आप इस वीडियो को खत्म कर दोगे, आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम पे। अब उसके बाद आपको क्या करना है, इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको खुद एक बार सॉल्व करना। भाई आपने पीडीएफ डाउनलोड कर दी, आपने एक क्वेश्चन उठाया रफ में, अपने आप सॉल्व करा, सिर्फ क्वेश्चन पढ़ा खुद सॉल्व करा, क्वेश्चन पढ़ा खुद सॉल्व करा, फिर सेकंड पे जाना, क्वेश्चन पढ़ा खुद सॉल्व करा, तीसरे पे जाना, क्वेश्चन पढ़ा खुद सॉल्व करा। जब आप खुद दिमाग लगा के एक फिगर को बनाओगे, खुद दिमाग लगा के दूसरी फिगर को बनाओगे, खुद दिमाग लगा के तीसरी फिगर बनाओगे, खुद दिमाग लगा के चौथी पांचवी खुद दिमाग लगा के आप बीस फिगर बना लोगे, तो आपको फिगर आसान हो जाएगी। मैंने कैसे सीखा? मैं क्या पेट से सीख के आया था? नहीं, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस आप करोगे उतना आसान आपको लगेगा। फिगर बनाना कुछ नहीं है, बस जैसा लिखा हुआ है एक एक लाइन पढ़ो, फिगर बनाओ। मैंने आज से पहले, मैंने आज से पहले इन क्वेश्चन को नहीं सॉल्व करा है, मतलब दसवीं दसवीं में अपने ग्यारहवीं बारहवीं में करा होगा, पर अभी रिसेंट टाइम्स में पिछले एक डेढ़ साल तक ये क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर रहे थे। मेरे सामने क्वेश्चन आया, मैंने आपके सामने सॉल्व कर रहा हूं, आंसर निकाल रहा हूं, मैं कुछ अलग कोई कर रहा हूं, पर क्या है कि मैं जैसे जैसे आपको बता रहा हूं वैसे वैसे समझो। जैसे आपको एक लाइन पढ़ी है वैसे आपने बनाया, दूसरी लाइन पढ़ी पढ़, बनाया, तीसरी लाइन पढ़ी बनाया, बस फिगर बन गई। फिर तो आपने कुछ नहीं करा, दोनों ट्रायंगल में लगा दिया आंसर। अरे क्लियर है क्या मेरी जान? क्लियर है भैया? सौ तो आ जाएंगे ना, चौदह दिन मेरे साथ रहो बस, ठीक है ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। बोला गया है, बोला गया, बहुत आसान सवाल है और बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, दो हज़ार सोलह का सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। एक bird is sitting on the top of eighty metre height tree. आपको शायद दिख नहीं रहा होगा सवाल, क्लियर है? दिख रहा है साफ? हाँ दिख तो रहा है भैया। डायग्राम फिर से समझा दो। देखो, angle of elevation and depression of top and bottom. देखो जहां पे भी ये रिस्पेक्टिवली आ जाता है ना, जहां पे भी रिस्पेक्टिवली आ जाता है ना, इसका मतलब पहला वाला पहले के लिए, दूसरे वाला दूसरे के लिए। तो angle of elevation and depression of top and bottom, तो एंड जो है, एंड जो है ये सेपरेट कर रहा है, तो ये पहला ये दूसरा, ठीक है, एंड सेपरेट कर रहा है तो ये पहला ये दूसरा, एंड सेपरेट कर रहा है तो ये पहला ये दूसरा, और रिस्पेक्टिवली लिखा है तो पहले वाले के लिए पहला और उसके लिए ये, समझ गए? तो एलिवेशन टॉप का थर्टी डिग्री, डिप्रेशन बॉटम का 60 डिग्री रिस्पेक्टिवली। तो जहाँ पे भी रिस्पेक्टिवली लिखा हो तो वो एंड के हिसाब से समझ लो, जहाँ पे भी रिस्पेक्टिवली लिखा हो एंड के हिसाब से समझ लो कि भाई एंड के पहले वाला पहला, दूसरे वाला दूसरा, फिर एंड के पहले वाला पहला, दूसरे वाला दूसरा, एंड के पहले वाला पहला, दूसरे वाला दूसरा, जहाँ तक रिस्पेक्टिवली लिखा है इस तरह से बांट लो। तो जो वन वाले हैं वो सारे एक है और जो टू वाले हैं वो सारे एक है। क्लियर है? तो वन वाले क्या है, एलिवेशन टॉप का थर्टी डिग्री, तो एलिवेशन टॉप का थर्टी डिग्री लिख दिया। डिप्रेशन बॉटम का सिक्सटी डिग्री, तो डिप्रेशन बॉटम का सिक्सटी डिग्री। अब क्लियर है? अब क्लियर है ना? तो रिस्पेक्टिवली कई बार नहीं समझ में आता है बच्चों को, रिस्पेक्टिवली यही होता है कि एंड से पहले वाला पहला, दूसरे वाला दूसरा, एंड से पहले वाला पहला, दूसरे वाला दूसरा, एंड से पहले वाला पहला, दूसरे वाला दूसरा, इस तरह से आपको रिस्पेक्टिवली देखना है। तो पहला पहला पहला, एलिवेशन टॉप का थर्टी, तो एलिवेशन टॉप का थर्टी, डिप्रेशन बॉटम का सिक्सटी, तो डिप्रेशन बॉटम का सिक्सटी। अब क्लियर है? अब क्लियर है? अब क्लियर है? अब क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। तो bird is sitting on top of a अस्सी मीटर हाई ट्री, ठीक है, तो एक अस्सी मीटर हाई ट्री है, एक अस्सी मीटर का हाई ट्री है, ये अस्सी मीटर का, यहाँ पे एक बर्ड बैठी है। From a point on the ground the angle of elevation of the bird is forty five degree, ठीक है, तो एंगल ऑफ एलिवेशन इस पॉइंट से पैंतालीस डिग्री है, ठीक है। मैं देख रहा हूँ लाइन बाय लाइन पढ़ रहा हूँ, मैं कुछ ऐसा कोई पूरा एक साथ पढ़ रहा हूँ नहीं। The bird fly away horizontally in such a way that it remain at a constant height from the ground. तो मतलब हॉरिजॉन्टली जा रही है पर ऐसे ऊपर नीचे नहीं हो रही है, हॉरिजॉन्टली जा रही है। After two second the angle of elevation from the same point is thirty. अब हमें पता करना है ये दूर गई है या पास आई है, तो थर्टी हुआ है मतलब फोर्टी फाइव से नीचे को है, एंगल फोर्टी फाइव से नीचे हुआ है थर्टी, तो मतलब दूर ही गई होगी तभी आगे जाएगी इस तरह से। तो यहाँ पे गई है ये कितनी देर बाद, दो सेकंड्स तक। देख रहे हो आप, बिल्कुल सेम सवाल है जैसा पहले आया था, शुरू में हमने इस तरह का सवाल करा है, आज ही करा है। तो ये हो गया थर्टी डिग्री, ठीक है। तो ये कांस्टेंट हाइट पे रह रही है, मतलब ये अस्सी है तो ये भी अस्सी है। बिल्कुल सेम सवाल अभी हमने करा एरोप्लेन वाला, अस्सी metre. Find the speed of the bird flying, ठीक है, स्पीड हमें निकालना है, तो स्पीड जो होगा वो होगा डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो ये डिस्टेंस हमें पता चल जाए, टाइम तो दो सेकंड पता है हमें, अपॉन में टू है, ये डिस्टेंस हमें पता चल जाए यहां से यहां तक की डिस्टेंस, ये डिस्टेंस पता चल जाए तो हम कह देंगे कि हमें टाइम भी पता है, तो डिस्टेंस अपॉन टाइम हो जाएगा तो स्पीड पता चली जाएगी। बिल्कुल सेम सवाल, बिल्कुल सेम सवाल, बिल्कुल सेम सवाल, बिल्कुल सेम सवाल हमने कराया आज, बिल्कुल सेम सवाल हमने कराया आज। ये रहा एरोप्लेन वाला, बस एरोप्लेन की जगह सीबीएसई ने क्या करा, सीबीएसई ने एरोप्लेन की क्या करा, चिड़िया उड़ा दी सीबीएसई ने, एयरप्लेन की जगह चिड़िया उड़ा दी। यही होता है हमेशा, यही होता है हमेशा सीबीएसई में। मैंने आपको बोला ना, सीबीएसई कभी भी कुछ ऐसी अलग बाहरी सी चीज नहीं देती, वो हमेशा क्या करती है, कोई भी चीज की वैल्यू चेंज कर देगी या सवाल को थोड़ा सा घुमा फिरा देगी। डायग्राम बिल्कुल वैसा ही बन रहा है। तो क्या आप ये निकाल सकते हो? क्या आप ये निकाल सकते हो? फिर से अपने आप करने की कोशिश करो। मैं आपको दो मिनट का समय देता हूं। छह हो रहे हैं, ठीक है, तेईस छह हो रहे हैं, तेईस आठ तक आपके पास टाइम है, स्पीड निकालो। बिल्कुल सेम सवाल है, दो मिनट का टाइम है आपके पास, जल्दी से स्पीड निकालो। मैं बहुत खुश होऊँगा अगर आप निकाल दोगे, बहुत ज्यादा खुश होऊँगा, क्योंकि बिल्कुल सेम सवाल है, बिल्कुल सेम सवाल है। दो ट्रायंगल दिख रहे हैं, दोनों ट्रायंगल में लगाओ, डिस्टेंस अपॉन टाइम करो, स्पीड निकलेगा। डिस्टेंस अपॉन टाइम करो, स्पीड निकलेगी। जल्दी। चालीस रूट थ्री माइनस वन, चालीस रूट थ्री माइनस वन, एक मिनट और है आपके पास, जल्दी करो। हो गया है अभी, है, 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 जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो। अरे याद रखोगे इस टाइम को कि शोभित भैया के साथ ग्यारह ग्यारह बजे बारह बारह बजे तक पढ़ते थे। ये मत लिखा करो एंड कर दो, एंड कर दो, जाओ जिसको एंड करना है। याद करोगे इस टाइम को यार, मेमोरेबल बनाओ चीजों को। इतना क्या टेंशन लेते हो, स्कूल जाना है भैया कल, कोई बात नहीं, छह घंटे सोते, पांच घंटे सो जाना। अरे chapter तो समझ में आ गया, chapter तो क्लियर हो गया, chapter में तो दो हजार बन जाओगे अब। पांच घंटे की जगह छह घंटे, छह घंटे की जगह पांच घंटे सो जाना, पांच घंटे सोते हो चार घंटे सो जाना, कुछ बड़ी चीज है। थोड़ा तो कष्ट सीखना, सहना सीखो। बताओ है तुम भी यार, इतनी सी चीजों से डर जाते हो क्या? हम भाई साहब बिना पढ़े एग्जाम देके आके फिर सोते थे।
तो याद रहनी चाहिए ना कुछ स्टोरीज, कुछ स्ट्रगल्स याद रहनी चाहिए ना। तो देखो जी, देखो जी, हमें क्या निकालना है, हमें डिस्टेंस निकालना है, क्योंकि ये डिस्टेंस पता चल गया तो अपॉन में टाइम कर दूंगा, स्पीड निकल जाएगी। ये डिस्टेंस निकालना है, ठीक है। तो मैं नामकरण कर देता हूं जगहों का, इसको ए पॉइंट बोल दिया मैंने, इसको बी बोल दिया, इसको सी बोल दिया, इसको डी बोल दिया, इसको ई बोल दिया। तो मेरे को सीई चाहिए। सीई क्या होगा, सीई जो डिस्टेंस होगा वो होगा पूरे में से इसको माइनस कर दूंगा, पूरा क्या है एई, माइनस कर दूंगा एसी को, तो मेरे को सीई मिल जाएगा, यही डी, ठीक है, ठीक है। तो मेरे को पहले पूरा निकालना है, बड़ा सीई निकालना है। तो सीई के लिए बड़ा वाला ट्रायंगल लूंगा मैं, इस बड़े वाले ट्रायंगल में, in triangle, in triangle D A E, D A E, इस वाले ट्रायंगल में अगर मैं आऊं तो एंगल डी ए ई कितना है, थर्टी डिग्री, डी ए ई बराबर थर्टी डिग्री है, डी ए ई ये थर्टी डिग्री है। तो परपेंडिकुलर बेस हमें निकालना है, हमें ए, ए ई निकालना है बेस, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो टेन ले लूंगा बोथ साइड्स, तो tan of angle D A E बराबर टेन थर्टी हो जाएगा। तो टेन थीटा मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर है अस्सी अपॉन में बेस कितना है भैया, ये अस्सी कैसे हुआ भाई, उनने बोला ना कांस्टेंट हाइट पे चल रहा है, तो अगर ये अस्सी दे रखी थी तो ये अस्सी हुई, बोल रखा है constant height from the ground. तो अस्सी अपॉन में ए ई, ए ई बराबर tan thirty, one by root three, तो ए ई बराबर आ गया eighty root three. A E पता चल गया मेरे को यहां से, ए ई पता चल गया एट्टी रूट थ्री, ये पता चल गया, माइनस, अरे ए ई माइनस सी ई लिखना है यहाँ, सी ई। अब मेरे को ये सी ई निकालना है, ए ई माइनस ए सी लिखना है, ए सी, ए सी, सॉरी सॉरी भाई, ए ई में से ए सी माइनस करूंगा तभी तो सी ई मिलेगा, ए सी माइनस करना है। अब मेरे को ए सी निकालना है, ए सी, तो ये ए सी निकालना है, तो छोटे वाला ट्राइंगल लूंगा, तो in triangle, in triangle A B A C, B A C, इस ट्राइंगल की अगर मैं बात करूं, बी ए सी, इस ट्राइंगल की अगर मैं बात करूं तो ये पैंतालीस मेरे को पता है, तो एंगल बी ए सी बराबर पैंतालीस, बी ए सी बराबर पैंतालीस है, ठीक है, बी ए सी बराबर पैंतालीस है। तो अगर बी ए सी बराबर पैंतालीस है तो मैं कह दूंगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, क्योंकि बेस ही चाहिए मेरे को, ए सी चाहिए, तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस मतलब टेन ले लूंगा दोनों साइड, तो tan of angle B A C बराबर टेन फोर्टी फाइव। समझ गए, समझ गए भाई, परपेंडिकुलर अपॉन बेस चाहिए तो मैं दोनों तरफ टेन ले लूंगा। अब देखो परपेंडिकुलर अपॉन बेस करना है, मतलब 80 अपॉन में एसी, तो यहां पे मैं आ गया 80 अपॉन में एसी बराबर टेन फोर्टी फाइव क्या होता है, टेन फोर्टी फाइव क्या होगा, वन होता है, वन होता है भाई। बी एसी समझ में आया, टेन परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर इस अस्सी अपॉन में बेस एसी, तो यहां से हम कर देंगे एसी की वैल्यू जो आ गई वो आ गई अस्सी मीटर आ गई, एसी बराबर अस्सी आ गया, तो एसी बराबर यहाँ पे अस्सी आ गया, तो यहां से सीई की वैल्यू आ गई अस्सी into root three minus one, ये आ गई सी, बस सी ही पता चली है, यही तो चाहिए था। तो ये आ गया अस्सी into root three minus one, ये तो पता करना था। तो यहाँ से हम कह देंगे कि जो स्पीड थी अपनी टू फोर ज़ा एट फोर्टी, तो forty into root three minus one, इतनी स्पीड होगी अपनी मीटर पर सेकंड में, मीटर पर सेकंड में। अब इसमें आप रूट थ्री बराबर one point seven three two रख देना, कैलकुलेशन कर लेना, पर स्पीड अपनी होगी forty root three minus one, ठीक है, forty root three minus one, forty root three minus one. अबे बिना पढ़े एग्जाम देके सोते थे, नहीं मतलब पूरी रात पढ़ के एग्जाम देके फिर सोते थे। अब वो मैं बोल के आऊंगा फ्लो फ्लो में, पॉइंट आप समझ गए फील, मतलब पूरी रात पढ़ के फिर उसके बाद एग्जाम देके फिर सोते थे। ओके भाई क्या बोल दिया मैंने फील फील में। आगे बढ़ो। अबे बिना पढ़े नहीं, पढ़कर, मतलब पूरी रात पढ़ के एग्जाम देके फिर सोते थे। मतलब इतना मारूंगा ना, मेरे से मजे लेते हो तुम, ठीक है। Forty root three minus one metre per second is the answer. Forty root three minus one metre per second is the answer. तो समझ गए, बिल्कुल वही सवाल है जैसा हमने एयरप्लेन में करा था, एयरप्लेन वाला सवाल करा था, ठीक है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, करो करो इस वाले को, आखिरी सवाल of this chapter, last question of this chapter, last question, जल्दी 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 ट्राई मारो।
अबे हैप्पी बर्थडे मेरा बर्थडे नहीं है भाई, क्यों हैप्पी बर्थडे लिखे जा रहे हो? हद है। अबे है ही नहीं मेरा, मेरा सत्रह मार्च को आता है भाई। तो यार कुछ भी छेड़ रहे हो बस, है मैं पढ़ लो, अभी करो हैप्पी बर्थडे, पढ़ाई कर लो पढ़ाई। <laughs> कोई पॉइंट है भैया, मजे ले लेते हैं इनसे, क्वेश्चन हो नहीं रहे, हैप्पी बर्थडे करने लगे। अबे नहीं है भाई बर्थडे क्या है। <laughs> ठीक है भाई, हद है यार, बड़े शैतान हो भाई, बड़े शैतान हो यार, बड़े शैतान हो। चलो इसको करो यार, इसको करो, इस सवाल को करो, आपके पास दो मिनट है। बड़े शैतान हो भाई, बड़े शैतान हो। देखो जी, देखो जी, a boy standing on a horizontal plane find a bird flying at a distance of 100 meter from him at an elevation of 30 degree. ठीक है, पहली लाइन पढ़ी, डायग्राम बनाओ। तो एक लड़का है जी, ठीक है, ये लड़का जो है हॉरिजॉन्टल प्लेन पे खड़ा है, मतलब हाँ हॉरिजॉन्टल प्लेन पे खड़ा है। हॉरिजॉन्टल मतलब ये होता है find a bird flying at a distance of 100 metre. तो एक बर्ड है ये, ठीक है, बर्ड है यार, गोल तो होती नहीं है, मतलब मैं, मेरी इतनी अच्छी ड्राइंग नहीं है। तो ये बर्ड है, इस बर्ड को ये फाइंड करता है 100 मीटर दूर अपने आप से, 100 मीटर दूर है ये बर्ड, ठीक है, और at an angle of elevation of कितना, कितना, 30 डिग्री, 30 डिग्री पे देखता है। Girl standing on the roof 20 metre high building find the angle of elevation of the same bird to be 45। Both boy and girl are on opposite side of the bird. तो मतलब अगर बॉय यहाँ है तो गर्ल जो है वो थोड़ा सा ऊपर खड़ी है और यहाँ से देखती है इस बर्ड को कितने पे, एंगल ऑफ एलिवेशन ऑफ कितने पे, at an angle of elevation of 45 degree. कितनी ऊँची बिल्डिंग पे, 20 मीटर ऊँची बिल्डिंग पे खड़ी है मैडम। तो मैडम जी 20 मीटर ऊपर बिल्डिंग पे खड़ी है। Both boy and girl are opposite side, find the distance of bird from girl. तो ये डिस्टेंस हमें बताना है अब कितना है, ये डिस्टेंस हमें बताना है कितना है। निकालो जी, निकालो। <coughs> ये डिस्टेंस डी, ये डी है तो ये भी डी, ये 20 है तो ये भी 20, ठीक है, ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है जी। तो हमें दो ट्राइंगल दिख रहे हैं, अब भी दो ट्राइंगल दिख रहे हैं। एक ये ट्राइंगल दिख रहा है, इस ट्राइंगल में हमें ये 100 पता है और ये नहीं पता है, ये पता चल जाएगा इससे। मान लो इसको मैं एक्स बोल दूं तो मेरे को एक्स पता चल जाएगा। इस ट्राइंगल में जब मैं टेन लगाऊंगा तो टेन थर्टी बराबर x plus twenty upon hundred, तो मेरे को एक्स पता चल जाएगा। एक्स पता चल गया तो इस वाले ट्राइंगल में मैं लगाऊंगा तो डी पता चल जाएगा। इजी पीजी, एक्स पता चल गया, हो जाएगा। भैया आप सोशल साइंस का रिवीजन करवा दो यार, मेरे को आती नहीं सोशल साइंस का, कहां से रिवीजन करवा दूं। ठीक है, तो इस ट्राइंगल में लगाएंगे, एक्स निकालेंगे, उस एक्स को यूज करेंगे इस ट्राइंगल में, डी निकल जाएगा। कैसे करेंगे देखो जी, नाम दे देते हैं। तो इस पॉइंट को अगर हम ए नाम दे दें, इस पॉइंट को बी नाम दे दें, दिख ही नहीं रहा, इस पॉइंट को बी नाम दे दें, इस पॉइंट को सी नाम दे दें, इस पॉइंट को डी दे दें, इस पॉइंट को ई दे दें। तो बड़े वाले ट्राइंगल में देखें, लेफ्ट वाले in triangle B A C, B A C triangle में ए बराबर हमें कितना दे रखा है, थर्टी डिग्री। टेन ले लेंगे दोनों साइड्स, तो टेन ऑफ एंगल ए बराबर टेन ऑफ थर्टी। तो टेन ऑफ एंगल ए मतलब कि परपेंडिकुलर अपॉन बेस, मतलब एक्स प्लस ट्वेंटी अपॉन में बेस क्या है सौ, equal to tan thirty one by root three. तो यहां से आ रहा है x plus twenty equal to hundred upon root three. तो यहां से एक्स की वैल्यू आ गई hundred upon root three minus में ट्वेंटी, ये आ गया। अब इस वाले ट्राइंगल में लगाएं, एक्स की वैल्यू पता चल गई, मतलब ये पता चल गया, तो परपेंडिकुलर पता चल गया, बेस निकालना है बस। तो in triangle, in triangle, in triangle B D, B D, इस वाले पॉइंट को क्या बोले, सी डी ई एफ, इसको एफ बोल देता हूं पॉइंट को, बी डी एफ। तो बी डी एफ में एंगल डी बराबर हमें 45 मिल रहा है, तो दोनों तरफ टेन ले लेंगे, तो टेन ऑफ डी बराबर टेन ऑफ 45। तो टेन ऑफ डी मतलब एक्स अपॉन में डी, मतलब एक्स क्या है सौ अपॉन रूट थ्री माइनस बीस अपॉन में डी क्या है, ये डी हमें निकालना ही है, इक्वल टू टेन फोर्टी फाइव वन। तो यहाँ से डी की वैल्यू भी आ गई सौ बटे रूट थ्री माइनस बीस, सौ बटे रूट थ्री माइनस बीस is the answer, hundred upon root three minus बीस इज द आंसर। अब हैप्पी एनिवर्सरी करने लग गए। अब भाई नहीं भाया हूं मैं अभी, ठीक है। तो ये आ गया अपना सौ minus twenty root three upon में रूट थ्री, एलसीएम भी ले सकते हो यार, मजे ले लेना <laughs> भाई। मैं क्वेश्चन समझ में आया नहीं आया, लगे हुए happy anniversary happy anniversary, question के बारे में बता दो ना, मतलब यार मजे ले लो बस। क्वेश्चन आया नहीं आया समझ में, अबे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। Happy birthday happy anniversary.
Hundred upon root three minus twenty, ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। तो हमने क्या करा, हमने क्या करा, जैसा सवाल में दिया वैसा हमने डायग्राम बनाया कि लड़का जो है बर्ड को देख रहा है कितने पे, थर्टी डिग्री पे, लड़की जी थोड़ी ऊपर बिल्डिंग पे खड़ी है, बर्ड को देख रही है कितने पे, फोर्टी फाइव डिग्री पे, लड़के से दूरी है सौ, तो लड़की से दूरी कितनी होगी पता नहीं है, बस सिंपल है, सिंपल है, ठीक है। तो ये हमारा आ, क्या कहते हैं, ये वाला क्वेश्चन हो गया। इस क्वेश्चन के साथ हम बोल सकते हैं कि आपके chapter की हो सकती है समाप्ति, है ना। और आपके जो होमवर्क है, आपका जो होमवर्क है, जो इसके बाद नेसेसरी चीजें हैं वो दो हैं। एक तो कंप्लीट एनसीईआरटी कर लेना, एनसीईआरटी के जितने क्वेश्चंस हैं वो अब आप कर सकते हो, वो कंप्लीट हो जाएंगे। एंड then इसके बाद all PYQs of this chapter ये आपको कर लेने हैं, all PYQs of this chapter. PYQs आपको कहां मिलेंगे जिसको नहीं पता, कल मैंने डाल ही दिए थे टेलीग्राम पे, मैंने डाल दिए थे कल पीवाईक्यूज ऑन टेलीग्राम, तो टेलीग्राम पे मैंने कल डाल ही दिए थे, वो आप देख सकते हो। उसके साथ आपकी आंसर की भी डली हुई है, ठीक है, ठीक है, ठीक है जी, ठीक है, हो गया जी। हैप्पी एनिवर्सरी होगी, thank you, thank you, thank you very much. Happy birthday भी है मेरा, thank you so much. Anniversary भी मेरी है, थैंक यू सो मच। मिलते हैं अगली क्लास में, थैंक यू सो मच आप सभी का। शुरुआत हमने बारह हजार बच्चों से करी, फिर उसके बाद धीरे धीरे बच्चे कम हो गए, अभी आधे बच्चे बैठे, अराउंड छह हजार बच्चे। तो अगर आप उन छह हजार में हो जो शुरू से लेके अभी तक बैठे हुए थे, तो बधाई हो, आपने पूरे कंसिस्टेंसी के साथ इस पूरे लेक्चर को देखा। अपने आप को प्राउड फील करवाओ, ऐसे थप थप करो कि हाँ यार मैं कंसिस्टेंसी के साथ बैठा रहा, मैं कंसिस्टेंसी के साथ बैठी रही। इसी तरह से चौदह दिन तक रहना, दो दिन हमने निपटा दिए तो हमारे पास अब बारह दिन बचे हैं, बारह चैप्टर्स हमारे पास बचे हैं। इसी के साथ आज की इस मैराथन की लेक्चर को समाप्त करते हैं। फुल जोश के साथ रहना है, अगले लेक्चर में भी आना है। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए वही पढ़ना है, पढ़ना है, कहर मचा देना, आग लगा देनी है। दम लगा के पढ़ो, मन लगा के पढ़ो, अच्छा पढ़ो, सौ बटे सौ लेके आओ। शोभित भैया की ब्लेसिंग्स हमेशा आपके साथ हैं, आप लेके आओगे, मेरा विश्वास रखो यार, आप लेके आओगे, ठीक है। अगर आप मेरे साथ बने हुए हो ना तो आप में कोई कमी नहीं है, आप बहुत तगड़े बंदे हो, है ना, आप लेके आओगे। बस पूरे विश्वास के साथ मेरे साथ बने रहो, हम फोड़ेंगे, ठीक है ना। हैशटैग हम फोड़ेंगे लिख दो, स्पैम मार दो, ठीक है। और हम मिलते हैं कल इसी समय नौ बजे ट्रायंगल chapter के साथ। इंपॉर्टेंट chapter है, प्यारा chapter है, अच्छे से पढ़ेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे और फोड़ के आएंगे chapter में, ठीक है। बाय बाय, जाओ जाओ जाओ, bye bye, good night, good night, good night, good night. बाईस तारीख आप सभी को मुबारक हो, हमारे आधे घंटे बचे आज की तारीख में, ठीक है। और बहुत बड़ा दिन था हम सभी के लिए, तो बधाई हो आप सभी को, कॉन्ग्रेचुलेशंस हम सभी को। आ, मिलते हैं अगली क्लास में, bye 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 bye, good night, good night जी, bye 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 bye. Hashtag hashtag हम फोड़ेंगे, कमेंट्स में भर जाना चाहिए। Bye bye bye.